दोस्तों, हर क्रिएटर के दो रूप होते हैं। एक रूप जो आपको उनके कंटेंट में दिखाई देता है और एक रूप जो आपको सिर्फ उनके रियल लाइफ में या the Ranveer show और ऐसे ही पॉडकास्ट में दिखाई देता है। यह है dhruv rathee का असली रूप। हमने मीम्स की बात करी, उनकी मेंटालिटी की बात करी, ऑफ कोर्स उनकी स्टोरीज की बात करी और ट्रैवल की बात करी। Dhruv Rathee like never before on the Ranveer show Hindi. Enjoy. Dhruv Rathee, the Ranveer show Hindi में आपका स्वागत है मेरे भाई। लोगों को लग रहा है कि ये एक पॉलिटिकल पॉडकास्ट होने वाला है, पर मैं आज dhruv rathee की असलियत को एक्सपोज करूंगा। Who is Dhruv Rathee the bro? Who is Dhruv Rathee the meme consumer? Who is Dhruv Rathee the boyfriend? Who is Dhruv Rathee in real life? कैसे हो मेरे भाई?
मैं बढ़िया, thanks for having me here. और जो क्वेश्चन पूछने पूछ सकते हो, कोई कंट्रोवर्शियल हुआ कुछ हुआ कोई दिक्कत नहीं है मुझे आंसर करने में। किसी, किसी भी क्वेश्चन से मैं ऑफेंडेड फील नहीं करूंगा, तो फील फ्री।
<laughs> नहीं यार, ये दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पॉडकास्ट है और इसलिए नो ऑफेंसिव क्वेश्चंस।
<laughs>
जो मेरे गेस्ट होते हैं इस शो पर, मैं उन्हें पहले कंफर्टेबल करता, करवाता हूँ और फिर, अ, उसके बाद अनकंफर्टेबल क्वेश्चंस पूछता हूँ।
अच्छा।
तो पहले आपको कंफर्टेबल बनाना है ब्रो। नहीं, I won't make you uncomfortable. पहले, पहले ये बता दो कि आपकी स्टोरी क्या है। और लोगों को आपके बारे में पता है, आपके ओपिनियंस, आपके दिमाग, आपके रिसर्च स्किल्स के बारे में पता है, पर आपकी स्टोरी मोस्टली लोगों को इतनी नहीं पता, पता है आपकी स्टोरी के बारे में।
हम्म। हम्म।
आपका बचपन कहाँ था, आप कैसे थे बचपन में, वर you thinking कि आप यूट्यूबर बनोगे बाद में लाइफ में?
hmm, hmm. बचपन में मैं क्या कहूँ, मतलब एक मिडिल क्लास लाइफस्टाइल जो होता है अर्बन एरियाज में, एनसीआर में, दिल्ली में पैदा हुआ था। दिल्ली में मतलब मैं हरियाणा के एक शहर में पैदा हुआ था, फिर मेरी फैमिली दिल्ली मूव कर गई थी और वहाँ पर ही मेरी स्कूलिंग हुई। तो जैसे एक मिडिल क्लास की अपब्रिंगिंग होती है वैसी ही अपब्रिंगिंग रही है मेरी। स्कूलिंग के बाद मुझे पता नहीं था क्या करना है, तो ऑब्वियसली हर वही चीज़ करी जो हर कोई करता है कि इंजीनियरिंग कर लो। ट्वेल्थ में मुझे, उससे भी पहले एक्चुअली टेंथ के बाद मुझे पता नहीं था क्या करना है, तो सबने कहा पीसीएम भी ले लो, अगर पता नहीं क्या करना है तो वो ले ली मैंने।
<laughs>
और उसके बाद ये <laughs> पता नहीं कि क्या करियर ऑप्शन चूज करना है, तो इंजीनियरिंग कर ली। फिर ओवर टाइम मैंने ध्यान दिया कि मेरे इंटरेस्ट किस चीज़ में है और फिर धीरे-धीरे इस फील्ड में मैं आ गया।
क्रेजी। इंजीनियरिंग से आपको क्या मिला? गिफ्ट्स क्या क्या मिले इंजीनियरिंग कॉलेज से?
बहुत सारे, बहुत सारी चीज़ें सीखी। सबसे बड़ी चीज़ तो मैंने यही सीखी कि सीखते कैसे हैं किसी चीज़ को, अंडरस्टैंड कैसे करते हैं, लर्न कैसे करते हैं, किसी भी चीज़ को मैं प्रैक्टिकल नॉलेज अप्लाई कैसे करनी है। मैं यही कहूँगा सबसे, सबसे बड़ी लर्निंग मेरी यही रही है इंजीनियरिंग से।
हम्म। I feel कि एज अ यूट्यूबर ना, जब आप एक दूसरे यूट्यूबर का कंटेंट देखते हो, आपको उस इंसान के बारे में ज़्यादा पता चलता है as compare to an average viewer. तो जब मैं आपका कंटेंट देखता हूँ तो one thing that strikes out at me is इनकी रिसर्च स्किल्स बहुत बढ़िया है।
हम्म हम्म
आप बहुत, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिसर्च करते हो, आप बहुत, आपका दिमाग I feel बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है।
हम्म।
तो क्या पहले से आपके रिसर्च स्किल्स ऐसे थे या आपने इस पर भी मेहनत करके यहाँ तक लाया अपनी रिसर्च स्किल्स को? और research skills honestly professional world में बहुत ज़रूरी होता है, बट लोग ये समझते हैं और शायद इंडियन स्कूल्स में ज़्यादा सिखाया नहीं जाता रिसर्च, रिसर्च करना।
ये बड़ा हाँ हाँ। हम्म हम्म। बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है क्योंकि <laughs> एक्चुअली मैं नहीं मानता मेरी रिसर्च स्किल्स और ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स स्पेशली इतनी अच्छी हैं, but I try my best to keep improving each time. In fact अगर आप मेरे सबसे पहले के वीडियोस देखोगे तो they were just rants and opinions on something I felt very passionate about. और ओवर टाइम मैंने धीरे धीरे स्किल्स को रिफाइन किया है और खुद ही से ही सीखा है। मतलब वीडियोस अपलोड किए, देखा लोग क्या रिस्पॉन्ड करते हैं, फिर समझा कि अच्छा नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए। तो जो रिसर्च स्किल्स कहोगे वो ओवर टाइम ही डेवलप हुई हैं। नेचुरल बॉर्न टैलेंट तो डेफिनेटली नहीं था और मुझे लगता नहीं कि ऐसी चीज़ों में टैलेंट आ सकता है। लेकिन फॉर फॉर एग्जाम्पल, इसका एक एग्जाम्पल मैं दूं तो लोग मुझे कहते थे कि मैं बहुत बायस्ड हूँ, मैं जो भी अपने ओपिनियंस बताने लग रहा हूँ ये बहुत वन साइडेड ओपिनियंस हैं। तो मैंने सोचा कि ओपिनियंस को तो बदला नहीं जा सकता, जिस चीज़ में मैं बिलीव करता हूँ उसमें मैं बिलीव करता हूँ और मैं वीडियो पे बोलूँगा, ये मैं बोल्ड और आउटस्पोकन ही रहना चाहता हूँ। तो what I did was कि मैंने वीडियोस को ऐसे स्ट्रक्चर कर दिया कि जो ओपिनियंस हो गए मेरे वो वीडियो के एंड में आएंगे। शुरू में only facts facts facts, objective objective तरीके से दोनों साइड्स के पक्ष बताए क्या है यहाँ पर, इस साइड ने क्या कहा, इस साइड ने क्या कहा, और एंड में एक छोटे सेक्शन में मैं अपना ओपिनियन दूंगा और वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर पे लिखा आएगा कि अब मैं ओपिनियन दे रहा हूँ। तो this is a way of improving I think कि लोगों ने कहा ये चीज़ गलत थी तो how I improved.
हम्म।
और ऐसे ही बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें थी जिनको मैं धीरे धीरे इंप्रूव करता रहा और आज जो प्रोडक्ट दिखता है वो इस लेवल तक पहुंच पाया। लेकिन if you see any of my older videos you will see a very very big contrast.
आपके हिसाब से आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या है? अगर आपको एक ही स्ट्रेंथ सिलेक्ट करनी हो तो वो, वो स्ट्रेंथ क्या होगी? एक सबसे बड़ी strength
In in what aspect, कि YouTube में या Life में?
in, in life. लाइफ।
लाइफ तो बहुत ही जनरलाइज हो जाएगा, लेकिन अगर YouTube पे बोलना हुआ तो I would say मेरी स्ट्रेंथ है कि मैं कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन को कंसाइज और सिंपल तरीके से समझा सकता हूँ।
हम्म।
I think that is one thing I am really good at कि ऑलमोस्ट बहुत वैरायटी ऑफ फील्ड्स में, मैं ये नहीं कह रहा कि ऑलमोस्ट हर चीज़ में मुझे पता है कि क्या कैसे काम करता है, मैं चीज़ों को समझ सकता हूँ जो रेलेवेंट एक्सपर्ट्स हैं उनसे समझ के, और उस कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन को एक सिंपल तरीके से समझा सकता हूँ।
हम्म। पर आ, देखो अगर कोई मुझसे ये क्वेश्चन पूछता तो मैं कहता कि शायद मेरे मेरा एंड्योरेंस या मेरी स्टैमिना मेरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है कि मैं काम कंटिन्यूसली कर सकता हूँ, हर दिन कर सकता हूँ।
हम्म।
I never run out of stamina, box to box midfielder.
hmm hmm
तो वो हिसाब से लाइफ में आपकी स्ट्रेंथ क्या है from a mentality perspective?
हम्म हम्म From a mentality perspective मैं कहूँगा काम और कंपोज्ड रहना मेरी स्ट्रेंथ है in in stressful situations and always thinking from a logical aspect instead of, instead of letting the emotions overpower myself.
Hmm. Hmm. Crazy. Which is what we see with online hate. I know that, like, even I face some amount of online hate, but I can't imagine what you go through.
हाँ।
क्योंकि मैंने देखा कि जब अगर मैं कोई भी हल्का सा पॉलिटिकल ओपिनियन या हल्का सा करंट अफेयर्स ओपिनियन डाल देता हूँ ऑनलाइन, आपको पता है क्या होता है, दोनों साइड से मार पड़ती है।
हम्म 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 डेफिनेटली हाँ। <laughs>
I can't imagine you made a brand out of that. Uh, उस स्ट्रैटेजी के एडवांटेजेस ये है कि there's many consumers for that kind of content. Lots of people want news.
hmm hmm Hmm
But ये डाउनसाइड होती है कि ऑन अ पर्सनल लेवल आपको मुक्के खाने पड़ते हैं। तो उस एक्सपीरियंस के बारे में कुछ बता दो कि जब भी मैं आपका कंटेंट देखता हूँ as a consumer, I think कि dude, great content, very watchable, but this guy has guts to put it out.
हम्म हम्म डेफिनेटली। hmm
You know, he's he's facing something not a lot of people would be ready to face.
hmm hmm हम्म हम्म नहीं, it was a choice to make. मैं खुद से पूछ रहा था कि काफ़ी बार पूछा है मैंने कि is it worth the hate that I receive कि मैं अपना ओपिनियन बताऊँ यहाँ पर। लेकिन फिर मैंने सोचा कि अगर इतना हर चीज़ में ऑनलाइन लाइफ में सोच समझ के करना पड़े, दो बार सोचना पड़े कि अच्छा ये बोलूँ ना बोलूँ, उसका क्या असर पड़ेगा, तो फ़ायदा नहीं हुआ फिर इन्फ्लुएंसर बनने का। अगर इतना ही सेफ प्ले करना है तो क्या फ़ायदा हुआ इतने इन्फ्लुएंस का, इतने सब्सक्राइबर्स का, फॉलोअर्स का, जब अपने मन की चीज़ ओपनली बोल ही ना पाओ।
Mm.
That's why I think ये एक पर्सनल डिसीजन था कि मैंने चूज़ किया कि नहीं, जो भी है मैं जिन चीज़ों के बारे में स्ट्रांगली फील करता हूँ उसको मैं एक्सप्रेस करूँगा ऑनलाइन।
Mm. Mm. आपने गुरु फिल्म देखी है, अभिषेक बच्चन की फिल्म?
बहुत पहले देखी थी जब मैं छोटा था, <laughs> जब हॉल में आई थी तब देखी थी मैंने।
हम्म।
मैं कल गुरु देख रहा था, कल और परसों। मैं, मैं एक फिल्म कंटिन्यूसली कभी नहीं देखता। एक्चुअली बचपन में मुझे ए डी एच डी, अ, का एक, अ, पेशेंट बुलाया गया था काफ़ी डॉक्टरों ने, तो I do, I can't, I can't sit in one place and consume a thing continuously.
हाँ। हाँ, हाँ।
पर over the last 2 days I am seeing Guru and I got very emotional watching it.
hmm.
मैं स्पेशली जो इनिशियल पार्ट्स है मैं रोने लगा।
हम्म, हम्म।
And if someone asks me कि आप अपने करियर को कौन से फिल्म पर बेस कर रहे हो, I would probably say Guru. You know, मैं, मुझे, मुझे बिजनेस, बिजनेसेस बनाने हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
That's why I'm doing YouTube.
हाँ, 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 हाँ।
For and, and you know that about me on a personal level. I think audiences also know that.
Yeah, yeah.
Uh, I have the same question for you. What is that film that you see yourself in?
There are two, two or three films, I would say. The number one film is Three Idiots.
Go for it.
That really influenced me the most of all the films ever, I would say.
<laughs>
Ki really, you know, ki, <laughs>
Don't, don't leave a brother. Don't, don't leave a brother hanging. <laughs>
ki really, you know, try to do something different, try your own thing, go the path that is not been walked on.
Hmm.
And the second film I would say is Zindagi Na Milegi Dobara. That really helped, you know, express my passion for travel.
Hmm. Okay.
हाँ,
But आपके करियर के लिए वो अंडरलाइंग मोटिव क्या है? Career wise, would you choose any particular film?
Three Idiots ही है करियर वाइज भी कि I'm, मैं ऐसी चीज़ कर रहा हूँ जो कि इतने लोग नहीं करते हैं और जो लोग डरते हैं करने से basically.
Okay. Hmm. Crazy, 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 crazy. But, uh, जब आप YouTube videos बना रहे हो और मान लो आप कोई ऐसा वीडियो बना रहे हो जहां आपको पता है कि हाँ ये वीडियो वायरल जाने वाला है, ये वीडियो से Hate मिलने वाली है, ये वीडियो पर लोगों के ओपिनियंस बहुत अलग-अलग, अ, किस्म के होंगे, तब आपकी अंडरलाइंग मोटिवेशन क्या होती है?
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
आपका ओपिनियन रिलीज करना, चेंज लाना, uh, you know, YouTube growth.
हम्म।
I know that's not your underlying motivation, I can see it in you, but what is the underlying motivation behind your career?
hmm.
आप ये, ये क्यों कर रहे हो? अब this particular kind of YouTube.
I think मुझे लगता है हमारे मीडिया की स्पेस में एक, एक स्पेस है, एक गैप है जो कोई फिल इन नहीं कर रहा है। I feel कि ज़्यादातर मीडिया हमारा आज के दिन सरकार के फेवर में बिक चुका है और कोई भी ऐसा बचा नहीं है जो एक्चुअली काउंटर क्वेश्चन कर सके। तो जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ, I think that's the motivation कि लोगों को दिखे कि यहाँ पर एक और वॉइस है जो ओपिनियन बताया जा रहा है, and they feel that at least someone is trying to express the and say the things for what they are.
आप आप दूसरों को इंस्पायर करने की कोशिश कर रहे हो?
You can say that, हाँ कह सकते हो आप ऐसा।
हम्म।
हम्म।
कभी ये सोचा है खुद के बारे में कि लोग आपका कंटेंट देख के अपनी सोच बदल रहे हैं या अपने पर्सपेक्टिव शिफ्ट कर रहे हैं? आपने उस मोटिवेशन के साथ कंटेंट बनाया कभी?
डेफिनेटली हाँ। मैंने, मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी मैंने बताया है उस, उसको समझ के देखकर लोग अपना ओपिनियन खुद से बनाएं। मैं नहीं चाहता कि लोग मेरे से हमेशा एग्री करें जो मैंने वहाँ पर बोला है। मैं काफ़ी बारी बोलता हूँ कि just agree to disagree, you know, कि मेरा, मेरी राय यहाँ पर ये है, लेकिन आपकी राय कुछ और हो सकती है यहाँ पर, और आप बताइए आपकी क्या राय है।
हम्म। ओके। अभी honestly I need to ask you this, and this I've been dying to ask you off camera for many years since I've known you, which I think is 2-3 years now.
हाँ। Hmm, hmm.
Um, आपके फ्यूचर के प्लान्स क्या हैं? लाइक जब आप 50 साल के हो जाओगे, 80 साल के हो जाओगे, where would you like to see yourself? क्या आप, आप, क्या आप, आप पॉलिटिक्स में एंट्री करोगे? कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन। या, या आपको भी बिजनेसेस खड़े करने हैं? आप, आपको क्या करना है लाइफ में? लाइक फ्यूचर के प्लान्स क्या है?
बहुत ये वाला कुछ ज़्यादा ही लॉन्ग टर्म का क्वेश्चन है। मैं इतनी लॉन्ग टर्म की सोचता नहीं हूँ कि क्या करना है, लेकिन पॉलिटिक्स में तो मैं ना ही कहूँगा, मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं है पॉलिटिक्स में जाने में, क्योंकि मुझे दिखता है कि पॉलिटिशियंस को किन किन चीज़ों से गुजरना पड़ता है, उन्हें बार बार ऐसी चीज़ें करनी पड़ती हैं जो वो शायद जिससे खुद एग्री ना करे, लेकिन लोगों को अपीस करने के लिए उन्हें कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं, और मैं ये नहीं कर सकता।
<laughs> हम्म, हम्म,
तो I think मैं अच्छा पॉलिटिशियन नहीं बन पाऊंगा अगर ये सब नहीं करा तो मैंने। तो पॉलिटिक्स से बाहर रहकर चेंज लाना, I think ये मैं करना चाहता हूँ कि देश को कैसे पॉजिटिव सेंस में बदला जा सके, कैसे लोगों को एम्पावर किया जा सके और फॉर अ गुड एक चेंज लाया जा सके लोगों के माइंडसेट में, लोगों के बिहेवियर्स में और एक्शन में।
हम्म। मैं हर यूट्यूबर से ये सवाल पूछता हूँ कि क्या आप रीइन्वेंशन के बारे में सोचते हो या नहीं?
हाँ। हम्म।
I don't feel for, for tech and news reinvention is necessary. I feel you can use the same formula because your content keeps reinventing itself.
hmm. हाँ।
पर फिर भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपने खुद के, आपने एक्चुअली किया है रीइन्वेंशन, आप vlog, आपने व्लॉगिंग स्टार्ट किया है, that's a kind of reinvention, but what else are you thinking?
hmm, hmm. constantly कि मैं, मैं तो कहूँगा कि कॉन्स्टेंटली मैं रीइन्वेंशन के बारे में सोचता हूँ, इवन दो बाहर से देखने में नहीं लगेगा कि मैं कुछ चेंज, ज़्यादा चेंज करने लग रहा हूँ, लेकिन at any point of time मेरे दिमाग में चार पांच प्लान होते हैं कि मुझे ये चीज़ें अलग करनी है, और इस साल में भी मैं कुछ ऐसी चीज़ें करूँगा जो इन दोनों चैनल्स से थोड़ा और हटके होंगी और डिफरेंट होंगी।
Hmm, hmm, crazy.
एक व्लॉग Channel तो बहुत डिफरेंट स्टेप था ही, लेकिन ऐसी और चीज़ें भी मैं करना चाहूँगा। I think मैंने आपके काफ़ी PODCAST देखे हैं, आपने बार बार इस चीज़ को रीइंफोर्स किया है कि अगर आप, आपको ग्रो करना है तो री इन्वेंट तो करना ही पड़ेगा, और I definitely agree with that.
I think more than अगर आपको ग्रो करना है, it's it's like if you don't want to lose your relevance. जो लोग रीइन्वेंट नहीं करते,
Exactly, survive करना है तो री इन्वेंट करना ही पड़ेगा टाइम के साथ साथ।
I hate saying this. I really hate saying this because I don't like using human examples. It's Bobby Deol versus Akshay Kumar. They were at the same place at one point, and the difference is Akshay Kumar ने reinvention चुना.
hmm hmm
तो uh, and and you know, fame and the world of Bollywood is harsh.
Exactly.
You shouldn't say things like that, but that's the truth about this world.
hmm Exactly.
Uh,
और कई बार ऐसा लगता है कि जब हम हमारी पोजीशन में अगर हो आप, तो लगता है कि क्या ज़रूरत है री इन्वेंट करने की, ये ये चीज़ मैं नहीं करूँगा, ये कभी नहीं कर सकता मैं। पर अपनी कंफर्ट जोन से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। जैसे कि जब ये टिकटॉक का ट्रेंड आया था, मुझे लगा कि ये चीज़ तो मैं कभी नहीं करूँगा, ये ये क्या बकवास हो रहा है यहाँ पर। लेकिन फिर मैंने रियलाइज़ किया कि अगर टाइम ऐसे ही चेंज हो रहा है, मतलब in ten years from now अगर लोगों के अटेंशन स्पैन एक्चुअली में डिक्रीज हो रहे हैं, तो मैं उसे कितना भी रेजिस्ट कर लूँ ऑन इंडिविजुअल लेवल, मैं उसे बदल नहीं पाऊंगा।
<laughs> mm,
तो शायद मुझे री इन्वेंट होना ही पड़ेगा अपने आप को सर्वाइव करने के लिए।
mm, mm. Crazy. I I actually think you'll be a great self-help YouTuber also. Um, and I I think in many ways you are already, but that's something you should like look at.
In
Maybe.
in in some ways, yeah, I try to I try to I will try to go in that field in the future.
Uh,
<laughs> I have some plans.
mm, I yeah, I, I feel India needs more of that, yeah, especially from the women's domain. Uh, India में generally female YouTubers बहुत कम.
Hmm hmm
ये क्यों होता है? Why do you think?
सही बात है।
Uh, why do you think uh, there are fewer female YouTubers, यार?
I think society का प्रेशर है, मैं मैं यही कह सकता हूँ, उससे ज़्यादा तो कोई आंसर नहीं है, क्योंकि it's not only in the field of YouTubers. अगर आप वुमेन की एम्प्लॉयमेंट देखोगे in the last ten fifteen years, वो नीचे ही जाती गई है फॉर सम रीज़न।
Hmm.
और जो बाकी कंट्रीज हैं जैसे कि बांग्लादेश में, वहाँ पर ऊपर गई है ये। तो exact reason it's very hard to say, but ये जो ट्रेंड है ये सही नहीं है कि औरतों को घर पे ही रहने के लिए मोटिवेट किया जा रहा है, वो अपना खुद से कुछ ना करें, खुद से काम ना करें।
Hmm. Hmm.
It's in every field I think, unfortunately.
Yeah, and you know, I, I hope it changes with the next generation. Yeah, the kids who are like 10 years younger than us, who were born in the 2000s, 2010s. I really hope it's different for them.
हाँ हाँ
Uh, अभी इंडियन वुमेन की बातें हो रही है, obviously I have to ask you about your love life, क्योंकि ये मसालेदार PODCAST है। सेल्फ हेल्प की भी बातें होंगी, करियर की बातें होंगी, बट आपके पर्सनल लाइफ की भी बातें होंगी।
हाँ
What's up in your personal life?
हाँ।
क्या हो रहा है?
I think मैं कहूँगा अच्छा चल रहा है। <laughs> मैं ज़्यादा रिवील नहीं करता, ज़्यादा पर्सनल चीज़ों के बारे में बात नहीं करना चाहता, क्योंकि कुछ चीज़ें प्राइवेट होनी चाहिए।
<laughs> How long?
मतलब <laughs> हमारी लाइफ वैसे ही as a as a creator influencer वैसे भी लोगों को कितने एस्पेक्ट्स पता है हमारी लाइफ के, तो जो चीज़ें प्राइवेट रह सकती हैं उसे रखनी चाहिए।
नहीं, I I agree, I agree. <laughs> Hmm,
<laughs>
नहीं, crazy. Uh, what has a relationship done for your career? उतना पूछ तो पूछ लूंगा।
हाँ, ये ये तो डेफिनेटली आई थिंक, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग आंसर भी है क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि ये गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड की चीज़ें बाद में करनी चाहिए, पहले अपना करियर सेट कर लो, जॉब आ जाए, अच्छे पैसे कमा लो, उसके बाद सोचेंगे।
<laughs>
बट इस चीज़ से मैं एग्री नहीं करता। आई थिंक अगर आपने सही पार्टनर को चुना है तो they actually help you grow, they actually help you with all the other things.
हम्म, hmm, हम्म।
ये तो ऐसा हो गया कि I, I, I feel that this comparison is similar to saying that कि अरे रात को सोने की क्या ज़रूरत है या खाना खाने की क्या ज़रूरत है, अच्छी डाइट की क्या ज़रूरत है, ये सब बाद में हो जाएगा, पहले मैं जॉब पर कंसंट्रेट करता हूँ, पैसे कमाने पर कंसंट्रेट करता हूँ, फिर मैं अच्छी डाइट करूँगा, अच्छी बॉडी बनाऊंगा।
जैसे कि like could you give an example? <laughs>
तो I think relationship is that aspect, it's as important as these other aspects.
Hmm. Hmm. No, I completely agree with you, yaar. Like, I feel कि again, I've had like maybe two or three viral videos. जो हमारा पहला वायरल वीडियो था आमिर खान के स्टेरॉइड यूज के ऊपर, जब दंगल के रिलीज के टाइम बनाया था, तो तभी I was in a
हाँ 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 हाँ, that, that was the first video I saw of you.
Yeah, that's what a lot of people say. Uh, far from making fitness content now, but I think back then, uh, जिस तरह से Hate को मैंने देखा, मतलब it was, I think the whole world of Bollywood was hating.
हाँ हाँ
Aamir Khan के ट्रेनर ने भी शायद एक वीडियो बनाया था तब, तो तभी मुझे बहुत बहुत अफेक्ट किया था वो पूरे सिचुएशन ने, क्योंकि मैंने कभी इस, मैं आई वाज 23 यार, मैंने उस टाइप का Hate देखा ही नहीं था लाइफ में, एंड मुझे पता भी नहीं था कि इंटरनेट की ताकत ऐसे होती है कि आपको ओवरनाइट फेम भी मिल सकता है और उसके साथ साथ ओवरनाइट Hate का सुनामी भी मिल सकता है।
हम्म हाँ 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 हम्म एग्जैक्टली
तो आई वोंट से कि it affected me, but definitely अजीब अजीब मोमेंट थी मेरे लिए। और तभी मेरी एक जो तभी की गर्लफ्रेंड थी, तभी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप थी मेरी, उसने मुझे बहुत सपोर्ट किया, उसने मुझे ग्राउंड किया, बोला कि नहीं, don't don't worry about this, is a part of your job.
हाँ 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 हाँ
I feel कि आपको रिलेशनशिप्स, शादी, गर्लफ्रेंड्स या बॉयफ्रेंड से वैसे चीज़ें मिलती है, वो आपको एक एंकर, एंकर के, अ, एंकरिंग गिफ्ट होती है आपकी रिलेशनशिप, आपकी लाइफ।
हम्म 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 एग्जैक्टली लाइक एग्जैक्टली ये ये बहुत अच्छा तरीका है डिस्क्राइब करने का, एक एंकरिंग और सपोर्ट जो आपको मिलता है, और एक टाइम ऑफ भी मिलता है इन चीज़ों से ना, जो अगर आप कॉन्स्टेंटली 24/7 सिर्फ काम पर फोकस करोगे तो बॉडी को और माइंड को रिलैक्स करने का टाइम नहीं मिल पाएगा।
Hmm. I have two. Hmm. Definitely. Uh, I, I have two tough questions for you.
हम्म
पहले, uh, क्या आपको कभी इन पर्सन Hate फेस करना पड़ा है? मतलब in real life has someone come up to you and done or said something mean?
नहीं?
Luckily no, I would say आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि एक रीज़न ये हो सकता है कि मैं इंडिया में रहता नहीं हूँ, शायद ये इसके पीछे रीज़न हो सकता है कि मैं बाहर जाता हूँ तो इतने लोगों से नहीं मिलता।
ओके। हम्म।
But on the other hand मुझे रीज़न ये भी लगता है कि ऑनलाइन Hate फैलाना बहुत आसान काम है, किसी को कीबोर्ड पर टाइप करके गाली लिखना, लेकिन रियलिटी में जब आप फेस टू फेस मिलते हो, उसके मुंह पर कोई चीज़ बोलना एक नेक्स्ट लेवल की चीज़ होती है, और लोग फालतू में ऐसी चीज़ें नहीं करना चाहते।
hmm. <laughs> Hmm, that's right. Um, okay, दूसरी क्वेश्चन, um, आपके लाइफ में टेंशन का सोर्स क्या है?
हम्म।
क्या आप कभी भी टेंशन के साथ सोते हो? I I sleep sometimes with tension about work, you know कि I have have I I'm very goal oriented as a person, so I, I keep questioning if I've reached all the goals I've set for myself.
हम्म, हम्म।
Like I owe it to the version of myself from one year back.
hmm, hmm.
जो मेरे एक साल पुरानी वर्जन है, मेरे को उसे जवाब देने पड़ते हैं।
हम्म, हम्म।
That's sometimes the source of tension for me.
hmm, hmm.
So I'm gonna ask the same reflected question to you कि आपका सोर्स ऑफ टेंशन अगर है तो वो क्या है?
हम्म। एट दिस पॉइंट मैं कहूँगा कोई, कोई सोर्स नहीं है टेंशन का, but over the course of time मैं अलग-अलग चीज़ों से मैंने टेंस फील करा है, और जब भी मैं टेंस फील करता हूँ तो मैं अपने आप से पूछता हूँ कि इस चीज़ को लेकर मैं कुछ बदल सकता हूँ, कोई एक्शन ले सकता हूँ कि मैं टेंस फील ना करूँ। अगर हाँ तो वो मैं एक्शन अभी ले लेता हूँ ताकि टेंस ना फील करूँ, और अगर ना तो वैसे भी मैं कुछ नहीं कर सकता इसके अगेंस्ट, तो क्या पॉइंट है टेंस फील करने का।
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म।
तो ये माइंडसेट मैं हमेशा रखता हूँ।
आप इतने शांत, आप इतने काम और कंपोज्ड कैसे हो? ये एक जेनेटिक गिफ्ट है, अ, आप मेडिटेट करते हो, क्या, क्या है आपकी सीक्रेट क्या है?
ये मैं कहूँगा बिहेवियरल चेंजेस से कुछ हद तक आया है, और कुछ हद तक जेनेटिक्स भी कह सकते हो। मतलब कुछ चीज़ें, ये वन ऑफ द फ्यू चीज़ें जो मैं कह सकता हूँ कि नेचुरली मेरे अंदर थी, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था।
हम्म।
कई बारी मुझे याद है बचपन में स्कूल में जब स्टेज पे बोलना होता था मुझे, मेरे पैर कांपते थे, मतलब हाथ ऐसे ऐसे हिलने लग जाते थे स्टेज पर जाने से पहले।
<laughs> वाओ, क्रेजी।
<laughs> तो ओवर टाइम मैंने इसको खुद इंट्रोस्पेक्ट करने की कोशिश करी, ऐसा क्यों होता है, इसे कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। अगर पब्लिक स्पीकिंग से डर लगता है तो उसे और करने की ज़रूरत है, जब तक करते रहो जब तक डर ख़त्म नहीं हो जाता।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक ओवर टाइम ऐसे ही मैंने इम्प्रूव किया है चीज़ों को।
हम्म।
जिन जिन चीज़ों से मैं टेंस्ड होता था, स्ट्रेस्ड होता था, उसको मिनिमाइज कैसे किया जाए, उसके फेवर में एक्शंस लिए जाएं, और धीरे धीरे लाइफ में फिर चेंज आया।
हम्म। हम्म। आई डेफिनेटली फील कि आप एक रीडर हो, एज इन आप किताबें पढ़ते हो। Maybe you're a good psychologist also, I don't know that, we'll get to that later. But, uh, आपके लर्निंग सोर्सेज क्या है? मतलब आप खुद को अडल्ट एजुकेशन के लिए, अ, खुद की अडल्ट एजुकेशन के लिए आप क्या करते हो?
हम्म।
मतलब आप कोई YouTube चैनल्स देखते हो, क्या आप PODCAST सुनते हो, क्या आप किताबें पढ़ते हो? And if yes then please name your sources.
Actually कोई सच बताऊं तो कोई इतना डायरेक्टली मैंने अ, कोई इतनी किताबों से इन्फ्लुएंस नहीं लिया या फिर डायरेक्टली किसी एक PODCAST या एक वीडियो से। जब भी मुझे किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में सर्च करना होता है तो आई आई यूज़ गूगल सर्च, और जो वहाँ पे रिजल्ट्स आते हैं, फिर चाहे वो ब्लॉग पोस्ट हो, चाहे आर्टिकल्स हों, बुक्स हों, मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो ब्लॉग पोस्ट या कोई भी जो लोगों ने चीज़ें लिखी होती हैं, एडवाइस लिखा होता है, वो किसी ना किसी बुक को रेफर करता है, फिर जाके मैंने वो बुक पढ़ी है। और अक्सर मैं बुक्स को पूरा नहीं पढ़ता, मैं बस वो पार्ट पढ़ता हूँ जो मुझे रेलेवेंट लगता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पूरी बुक बहुत पसंद आ जाती है मुझे, तो मैं पूरी बुक पढ़ने बैठ जाता हूँ।
हम्म।
तो बेसिकली
तो कुछ, कुछ बुक रिकमेंडेशंस दे दो।
अभी जैसे मैंने ये बुक पढ़ रहा हूँ, फोर आवर वर्क वीक, पढ़ी आपने?
हम्म। हाँ, it's one of my favourite books.
हाँ।
मैंने बहुत अप्लाई किया है उसके लॉजिक को अपनी लाइफ में, बहुत ज़्यादा।
अब मैं सोचता हूँ,
एंड उ, उ, उसके जो, जो राइटर है, I feel I am modelling my career on him in many ways, Tim Ferriss.
हाँ, अच्छा, हाँ, I I think it's a very great book जो लेसन्स मिले हैं और कैसे बिजनेस को, वर्क को हैंडल करना है।
हम्म।
एक्चुअली अब मैं आपके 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 बिजनेस को देखता हूँ तो I can see that you have applied the same things <laughs> that he has recommended.
नहीं, I and या find co-founders, delegate, uh, make yourself free for creative art.
हाँ,
Uh, वही सब चीज़ें करनी है।
exactly.
But I honestly feel with my business, मेरी शुरुआत भी नहीं हुई है अब तक। And sometimes I feel like I have really underachieved in like 5 years from a business perspective.
hmm hmm अच्छा, हाँ,
YouTube I am very satisfied, but business I am very hungry. I feel कि a lot more could have done, but I also believe that everything happens at the right time.
hmm
कि जब आपका टाइम आएगा सब खुद से हो जाएगा, अपॉर्चुनिटी सामने से आएंगे, लोग सामने से आएंगे।
हम्म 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 हम्म
और ये जेन्युइनली मैं, मैंने खुद की लाइफ में भी देखा है कि at the right time things pop.
hmm Hmm hmm
So overall I am in a good space यार, but there is just a lot happening.
hmm हाँ हाँ
So I think I need to read 4 hour work week again. Basically 4 hour work week इसी चीज़ के बारे में कि आपकी एफिशिएंसी आप कैसे बढ़ा सकते हो, आप कम टाइम में ज़्यादा काम कैसे कर सकते हो।
हाँ, और एग्जैक्टली एग्जैक्टली
हम्म। अ, आपने क्या गेन किया उस बुक से वैसे?
यही चीज़ है कि कैसे पहले उससे मैंने <laughs> सबसे बड़ी चीज़ तो यही सीखी कि सब चीज़ें खुद करने का कोई फ़ायदा नहीं है। कि जब मैं एक वीडियो बनाता हूँ तो research, script writing, editing, thumbnail, description, सब कुछ खुद से करना एक एक टाइम वेस्ट की तरह है, क्योंकि पीपल आउट देयर वो मेरा कंटेंट देखना चाहते हैं, वो और फ्रीक्वेंसी से देखना चाहते हैं, वो और टॉपिक्स पर देखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सेंस बनाता है कि एडिटिंग कोई और करे, रिसर्च में मदद के लिए कोई हो यहाँ पर, थंबनेल बनाने के लिए कोई हो, इन चीज़ों के लिए कोई हो, तो जिससे कि अपने लिए और फ्री टाइम बनाया जा सके और उस फ्री टाइम को फिर यूज़ किया जा सके और अच्छा कंटेंट बनाने के लिए,
हम्म। हम्म, क्रिएटिव आर्ट के लिए, मतलब जो आपके दिल से निकल रहा है वो वो बनाने।
क्रिएटिव आर्ट के लिए।
That's crazy यार।
एग्जैक्टली।
वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन ब्रो, क्योंकि मैं एक सेल्फ हेल्प यूट्यूबर हूँ और एक पॉडकास्टर हूँ।
हम्म हम्म
Self help YouTubers forced to think about self help कि मैं खुद की लाइफ में क्या चेंजेस अप्लाई कर सकता हूँ।
हम्म हम्म।
अभी मैं योगा सीखने जा रहा हूँ, हठ योगा, फिजिकल योगा, पहली बार लाइफ में, क्योंकि मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर्स के बारे में पढ़, पढ़ा है रिसेंटली।
पहली बार, पहली बार योगा सीखेंगे?
अंडरटेकर पहली बार हठ योगा, हठ योगा फिजिकल योगा होती है, जैसे वो पद्मासन, भद्रासन, वो सब, बैक नमस्ते, सूर्य नमस्ते।
हठ योगा, अच्छा। हम्म हम्म।
फिजिकल योगा को हठ योगा कहते हैं। The word yoga basically means union, मतलब आ, मिलन।
अच्छा।
तो आ, और योगा के अलग अलग एस्पेक्ट्स होते हैं।
अच्छा अच्छा।
हठ योगा होता है, भक्ति योगा होता है।
हम्म हम्म
भक्ति योगा मतलब positivity, prayers, divine love, devotion, वो सब, मंदिर जाना, you know पूजा करना, फिर just having love for God.
हम्म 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 हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म
फिर होता है uh, कर्म योगा, विच इज़ बेसिकली कि आप अपने काम में अपना हंड्रेड परसेंट दिल डाल रहे हो और आप ऑनेस्टली अपना काम कर रहे हो, आप आप अप, अपनी सोल uh, अपने काम में डाल रहे हो।
हम्म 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 हम्म
And the fourth one is kriya yoga, which is जैसे हठ योगा आपके बॉडी के लिए होती है, क्रिया योगा इज़ अबाउट क्रियाज, मतलब आपके दिमाग के लिए भी योगाज होते हैं, ब्रीदिंग टेक्निक्स होते हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ मेडिटेशन होते हैं।
hmm hmm हम्म। अच्छा अच्छा।
तो ऑनेस्टली लोग कहते हैं कि उनमें से एक को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए।
हम्म।
तो ऑन जब आप हठ योगा की बातें कर रहे हैं तो वेट ट्रेनिंग भी उसमें इंक्लूड होता है, बट आपको आसन्स भी करने चाहिए, नहीं तो वेट ट्रेनिंग की वजह से आपकी बॉडी सिर्फ स्टिफ हो जाएगी और आपको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलेगी, आपको बैलेंस नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ स्ट्रेंथ मिलेगी।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
तो for the first time my life I am taking up physical yoga. मेरी बॉडी बहुत ज़्यादा स्टिफ है, उसकी वजह से मुझे बहुत इंजरीज हो रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
uh, तो देखते हैं।
मैं हमेशा योगा को फिजिकल योगा से ही एसोसिएट करता था एक्चुअली।
हम्म,
मुझे लगता था यही योगा है मतलब।
हाँ, that
हम्म, it's interesting.
that that's most people. और हाँ, ये ये एक misconception, I feel the western world looks at it also that way कि अगर लोग योगा वर्ड यूज करें तो लोगों को लगता है कि हाँ वो हठ योगा के बारे में, but yoga is a very wide word.
हम्म हम्म हम्म। हाँ। अच्छा।
तो as a self help YouTuber मैं अभी योगा सीख रहा हूँ ताकि शायद दो साल बाद मैं लोगों को योगा सिखा पाऊँ।
हम्म
But and as a podcaster I have to I have to learn conversation, I have to learn about people, I really need to care.
hmm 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 hmm
It's it's great क्योंकि जो स्किल्स आपको एक पॉडकास्ट इंप्रूव करने में लगती है वो आप रियल लाइफ में भी अप्लाई कर सकते हो। आप फ्लर्टिंग में अप्लाई कर सकते हो, आप बिजनेस में अप्लाई कर सकते हो, आप पार्टीज में अप्लाई कर सकते हो, नेटवर्किंग में अप्लाई कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म
पॉडकास्टिंग स्किल्स अलग ही होते हैं, ठीक है।
हम्म
तो मैं हमेशा सेल्फ हेल्प के बारे में सोचते रहता हूँ, पॉडकास्टिंग के बारे में सोचते रहता हूँ, कॉन्वर्सेशंस के बारे में सोचते रहता हूँ।
हम्म हम्म।
क्या आप हमेशा करंट अफेयर्स के बारे में सोचते रहते हो because of your content?
नहीं, हमेशा बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
That's all this was for that one question.
अगर हमेशा मैं करंट अफेयर्स के बारे में सोचूंगा तो बहुत स्ट्रेसफुल हो जाएगा। नहीं, आई आई डेडिकेट टाइम कि मतलब अब करंट अफेयर्स के बारे में रिसर्च करनी है, पढ़ना है। एक दिन में कुछ टाइम के लिए मैं यही करता हूँ, बाकी टाइम मैं नहीं सोचता करंट अफेयर्स के बारे में, क्योंकि न्यूज़ वैसे भी काफ़ी स्ट्रेसफुल हो जाती है।
Hmm.
If you actually read the news and you feel you know influenced by it in some way or other, तो इतना हेल्दी नहीं है कि 24 घंटे न्यूज़ पढ़ते रहना। uh, मेरा दिमाग मैं कहूँगा ट्रैवलिंग पे होता है कई बारी, और बिजनेस के सेंस में कैसे इम्प्रूव किया जा सके, इन चीज़ों के बारे में मैं सोचता रहता हूँ, ये कहूँगा मैं।
Hmm. Hmm. मुझे आपके साथ हाँ एक एक्सपीरियंस शेयर करना है। तो बेसिकली कोई भी कंटेंट क्रिएटर को ये डेफिनेटली पता है, ये कंटेंट का एक अनसेड रूल होता है कि अगर आपके कंटेंट के कवर पर, यानी कि हमारे YouTube में हमारे थंबनेल पर या न्यूज़ मीडिया की दुनिया में उनके हेडलाइन पर, अगर वहाँ कोई नेगेटिव वाइब वाला शब्द हो तो शायद ज़्यादा क्लिक्स मिलते हैं, ज़्यादा आईबॉल्स मिलते हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
ये ह्यूमन नेचर रहता है कि अगर आप डेथ, रॉबरी, डिसीट, करप्शन, उन सब चीज़ों के बारे में न्यूज़ बना रहे हो तो डेफिनेटली आईबॉल्स ज़्यादा वहाँ जाएंगे।
डेफिनेटली। हाँ। हम्म। हम्म।
ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है uh, कि साइकोलॉजी ऑफ नेगेटिव बायसेस, तो it's it's a very normal thing.
हम्म। हाँ, हाँ, definitely है तो।
आप एक बार साइकोलॉजी ऑफ नेगेटिव बायसेस हमारे ऑडियंस के लिए समझा दो कि क्या होता है।
हम्म। नहीं, ये चीज यही है जो चीज़ आपने कही ना कि लोगों को नेगेटिव, लोग नेगेटिव चीज़ों पर ज़्यादा क्लिक करते हैं, ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं, ज़्यादा इमोशनल फील करते हैं, तो एज ए रिजल्ट वो उस चीज़ को ज़्यादा देखते भी हैं।
हम्म,
और अगर किसी न्यूज़ चैनल को टीआरपी चाहिए तो वो ऑब्वियसली नेगेटिव चीज़ें ही दिखाएगा।
हम्म, तो
<laughs>
हंड्रेड परसेंट। और, और ये सिर्फ इंडिया का फिनोमिनन नहीं, ये वर्ल्ड वाइड फिनोमिनन है। हर जगह मोस्टली नेगेटिव न्यूज़ दिखाई जाती है टू गेन टीआरपीज, क्योंकि for a news channel to run itself it needs TRPs for the money.
हाँ। हम्म। exactly. Hmm.
So ये बहुत नॉर्मल सिचुएशन है, ठीक है। तो ये हो गई बिजनेस सिचुएशन, ये बिजनेस पर्सपेक्टिव है कि नेगेटिव वाइब के साथ आपको अपन, अपना काम दुनिया के सामने एक्सपोज करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर ये है मेरा एक्सपीरियंस।
हम्म।
मैं दो तीन न्यूज़ स्टूडियोज को मैंने विजिट किया है मेरे लाइफ में, और वो न्यूज़ स्टूडियो के अंदर जब आप जाओगे ना,
हम्म। हम्म।
आई थिंक मेन स्टूडियो के बाहर वाइब न्यूट्रल रहती है, लोग प्रोफेशनल होते हैं, अपना काम कर रहे होते हैं, रिसर्च कर रहे होते हैं।
हाँ। हम्म।
जब आप न्यूज़ स्टूडियो के अंदर जाओगे और उस न्यूज़ एंकर को देखोगे जिन्हें day and night negative headlines पढ़नी है, जिन्हें डे एंड नाइट हर चीज़ को एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव से देखना, आप वो डार्कनेस फील करते हो।
हम्म। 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 हम्म।
और ये मैंने देखा है खुद, मैंने न्यूज़ स्टूडियोज विजिट किए और ये मैंने खुद मेरी आंखों से देखा है कि उस न्यूज़ एंकर के अंदर बहुत, I won't say negativity भरी है,
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
बट उनका पर्सपेक्टिव बहुत डार्क होता है and it's not their fault क्योंकि this is the nature of their job, that's what they expose to day in day out.
hmm hmm hmm. हाँ हाँ।
लोग कहते हैं ना कि you are the, you are the average of all the content you consume also, you are the average of people around you plus content you consume.
सही बात है। हाँ हाँ। सही बात है।
अभी उनकी दुनिया में उनके जॉब के लिए उन्हें उसी न्यूज़ चैनल का नेगेटिव कंटेंट हर दिन हर रात कंज्यूम करना है, वो बहुत डार्क दुनिया हो जाती है।
सही बात है।
And that's why I strongly, ये थोड़ी बोल्ड प्रिडिक्शन है, I personally feel कि the future of news is independent journalism, जैसे कि आप कर रहे हो।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आ, इस, इस चीज़ पर आपकी कोई राय है कि आपको लगता है कि news channels might fade away?
I think they will because, और मेरी रीजनिंग थोड़ी अलग है कि न्यूज़ चैनल्स क्यों नहीं चलेंगे फ्यूचर में। और मेरी रीजनिंग ये है कि ट्वेंटी फोर सेवन न्यूज़ दिखाना डजेंट मेक सेंस।
Hmm.
मतलब क्या इतनी न्यूज़ सही में हर किसी को जाननी ज़रूरी है कि चौबीस घंटे कुछ ना कुछ न्यूज़ चलती ही रहे?
Hmm.
मेरा मानना है कि न्यूज़ ऐसी होनी चाहिए जो अच्छा यहाँ पर कुछ हुआ, उसे मैं क्या करता हूँ अपने वीडियोस में, जो भी हुआ वहाँ पर उसको कंसाइज तरीके से, ऑब्जेक्टिव तरीके से, सिंपल तरीके से समझाओ दस मिनट में, ताकि देखने वाले को समझ में आ जाए कि एक्चुअली क्या हुआ।
Hmm.
ठीक है, हाँ मैंने समझ लिया क्या हुआ यहाँ पर। और अगर उसे इंटरेस्ट है तो वो थोड़ा और उस पर रिसर्च कर सकता है, नहीं तो नहीं ज़रूरत, पता लग गया कि क्या हुआ है यहाँ पर। तो I think twenty four seven model ही काम नहीं करेगा।
Hmm.
और एक और बहुत बड़ा डिफरेंस क्या है, जो मैं कंटेंट बनाता हूँ, मैं कंसाइज उसे कम से कम टाइम में समराइज करने की कोशिश करता हूँ एक इंसिडेंट को।
Hmm.
और न्यूज़ चैनल्स क्या करते हैं, उन्हें एक घंटे का स्पेस मिला हुआ है, उन्हें अपना एक घंटा फिल करना है वहां पर, वो फिल इन कर रहे हैं, स्ट्रेच कर रहे हैं, और मैं यहाँ पर चीज़ों को कम से कम कंसाइज सिंपल तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ।
Hmm. <laughs> Hmm.
और वो उस पर उन्हें एक घंटे की डिबेट करनी है तो वो कुछ भी बकते जाएंगे <laughs> क्योंकि उन्हें उस एक घंटे तक कंटेंट को खींचना है।
Hmm. Hmm.
I think ये रीज़न है कि न्यूज़ चैनल्स फेल क्यों हो जाएंगे आने वाले टाइम में और इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म क्यों सक्सीड होगा।
Hmm. Hmm. यार I feel ये एक हार्श रियलिटी है और ये मैंने जर्नलिस्ट से भी बात की है, काफ़ी सारे journalist actually in news channels को छोड़कर खुद का पर्सनल ब्रांड स्टार्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन पर्सनल ब्रांड्स बना रहे हैं फॉर the same reason.
हाँ।
शायद उन्हें भी लगता है कि यार नहीं, this is not going to be relevant for much longer.
हम्म।
क्या पता, I don't know what the future is, but I definitely feel कि जब हमारी जनरेशन अपने मिडिल एज तक पहुंचेगी, यानी कि 40, 50, 60 इयर्स तक पहुंच, तब तक it will only be independent journalism, because we will be deciding, people our age will be deciding what should be the future.
हाँ। हम्म। hmm hmm. हाँ।
But the question is about the next, हम हमारी एज क्या है, 26, 27, नेक्स्ट 15 इयर्स, देखते क्या होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
चलो ये हो गई बात 2035 मीडिया वर्ल्ड की।
सही बात है।
अभी 2035 जनरल वर्ल्ड की बातें करेंगे। आ, इस पॉडकास्ट की एक रिकरिंग थीम है युवाल नोआ हरारी, ये मेरे एक फेवरेट ऑथर है, आपको उनकी किताबें पढ़नी चाहिए। I feel you will really resonate.
मैंने पढ़ी है सेपियंस, होमो डियस दोनों पढ़ी है मैंने।
Okay, crazy crazy crazy. Third वाली भी पढ़ लो, I think you you will actually like the third one the best bro.
Actually actually मुझे उसकी हिस्ट्री ज़्यादा पसंद में आई, जो उसने हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से चीज़ों को बताया।
21 lessons.
सेपियंस मुझे ज़्यादा बेटर लगी होमो डियस के कंपैरिजन में, क्योंकि होमो डियस के एंड में ना वो थोड़ा चीज़ों को स्पेकुलेशन पर ले गया था, उसे जो लग रहा था रैंडम कहीं पे भी फ्यूचरिस्टिक सी चीज़ों की बात करी जा रही थी, जो कि इतना रियलिटी में बेस्ड नहीं था मुझे लगा।
Hmm. <laughs> हम्म, नहीं करेक्ट। ट्वेंटी वन लेसन्स वही uh, क्या बोलते हैं, वही जोन में है, बट वो नियर फ्यूचर के बारे में है, like about the next ten twenty years.
हाँ। अच्छा। अच्छा।
But but वही वाइब है कि वो गेस करे कि ये भी हो सकता है वो भी हो सकता है, बट अच्छी बुक है।
हम्म। हाँ हाँ।
I felt like it was a stimulating book. मैंने सेपियंस uh, थोड़ी सी पढ़ी है, कंप्लीट नहीं किया, मैं अभी पढ़ रहा हूँ, स्लोली पढ़ रहा हूँ।
अच्छा। हाँ।
उन, उनकी किताबें जब मैं पढ़ता हूँ मैं एकदम स्लोली पढ़कर सब चीज़ें अब्जॉर्ब करता हूँ, क्योंकि वो है।
एग्जैक्टली, एक एक लाइन, एक एक लाइन पढ़ के रिसर्च करने का मन करता है उस पर। अच्छा ये है तो उसे गूगल पे सर्च करो, मतलब इसके बारे में और पढ़ो।
<laughs>
<laughs>
Definitely, bro. And and I feel कि as a podcaster, I need to keep stimulating my own head to have content.
हाँ हाँ।
Uh, but मेरी क्वेश्चन है 2035 इंडिया के बारे में, आपको क्या लगता है 2035? चलो let's let's call it 2050 India, not 2035। आपको क्या लगता है 2050 इंडिया में क्या होने वाला है?
हम्म हम्म।
Dhruv Rathee, I want to hear your opinion.
बहुत ही मुश्किल है प्रेडिक्ट करना कि क्या होने वाला है। ये तो दोनों साइड कुछ भी हो सकता है कि we can become the next Russia और चाइना, जो एक स्यूडो डेमोक्रेसी है रशिया जैसे, बाहर बाहर से ऊपर से डिक्टेटरशिप है, एक ही तरीके की थिंकिंग प्रमोट करी जाती है। अगर उस थिंकिंग के अगेंस्ट कुछ बोल दिया तो you will be arrested, you will be put in jail, ऐसा हो सकता है। और इकोनॉमिकली देश के लिए ऐसा हो गया तो अच्छा नहीं होगा और सभी के लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन दूसरी तरफ एक ब्राइट फ्यूचर भी हो सकता है जहाँ पर लोगों, लोग जो एक्चुअली करना चाहते हैं वो करें, लोग अपने ओपिनियंस फ्रीली एक्सप्रेस कर सकें, लोग जो अपना बिजनेस खोलना चाहते हैं, जो भी अपॉर्चुनिटीज उन्हें लाइफ में मिलती हैं, जो करना चाहते हैं वो सब कर सकें। Basically it can go either ways I would say.
मैं आपको एक दो इंटरेस्टिंग चीज़ें बता देता हूँ जो मुझे हाल ही में पता चली। तो मेरे एक फ्रेंड है निखिल कामत, अ, हमारे इंग्लिश पॉडकास्ट पर उन, उन्हें फीचर किया गया।
हाँ।
वो ज़ीरोधा के को फाउंडर है उनके भाई के साथ, one of the smartest guys I know.
हम्म। हम्म। hmm. हम्म।
तो वो भी बहुत फ्यूचरिस्टिक थॉट के इंसान है और अ, उन्होंने मुझसे ये कहा कि I think census कितनी बार होता है, हर दस साल सेंसस होती है, हर बीस साल, दस, दस साल।
हम्म। हम्म। दस साल बाद होता है, हाँ।
तो अ, उन्होंने मुझे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बोली कि किसी भी पॉपुलेशन को स्टेबल रहने के लिए
हम्म।
रिप्रोडक्शन रेट, यानी कि हर फैमिली में कितने बच्चे पैदा होते हैं, तो स्टेबिलिटी के लिए, कोई भी नेशन की स्टेबिलिटी के लिए दो बच्चे पैदा होने चाहिए हर फैमिली में।
हम्म।
The mother mother and the father produce two kids, तब आपकी पॉपुलेशन स्टेबल होगी।
हाँ। हम्म। स्टेबल हो जाएगी, हाँ।
अगर आपकी एवरेज ग्रोथ रेट उससे ज़्यादा है तो पॉपुलेशन बढ़ेगी, ठीक है? तो लास्ट सेंसस में ग्रोथ रेट थी आई थिंक 2.2, पर हाल ही में जो सेंसस हुआ है,
हम्म हम्म। टू पॉइंट हाँ एग्जैक्टली
हाल ही में जो सें, सें, अ,
2011 में हुआ था आखिरी सेंसस और 2.3 के आसपास थी। और अभी प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि ऑलरेडी शायद India as a whole replacement fertility rate reach कर चुका है।
हम्म,
अभी 2021 में होगा, इसी साल में होगा नेक्स्ट सेंसस।
हम्म, पर आई थिंक एक मॉक सेंसस हुआ था, उसकी बातें हो रही थी जब मैं निखिल भाई से बात कर रहा था, और उन्होंने मुझसे कहा कि एक्चुअली वो नंबर 2 से नीचे चला गया है अभी, ऑन एन एवरेज थोड़ा नीचे लग, उसका ये मतलब है कि हमारी पॉपुलेशन बढ़ेगी नहीं, शायद स्टेबल रहेगी या नीचे जाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ, अच्छा। उसके नीचे चली जाएगी, हाँ।
And the but the downside to that is जो प्रॉब्लम्स एशियन कंट्रीज में हो रही है, जापान कोरिया में हो रही है कि उनकी एजिंग पॉपुलेशन है, वो शायद एक इंडियन प्रॉब्लम बन जाएगी कि शायद 10 20 30 साल में हमारी एजिंग पॉपुलेशन बनेगी, जहाँ एनर्जी लेवल्स लो होंगे, ग्रोथ रेट कम होगी नेशन की, जॉब्स कम होंगे, और ऊपर से पूरी दुनिया बदल रही है जहाँ एआई आने वाला है, AI is going to steal many jobs, and at the same time the other end of the spectrum is कि बायो हैकिंग होने वाली है, कि हमारे सा-, हम सबके लाइफ स्पैन्स, जितने भी लोग 1980 के बाद, अ, जन्मे हैं उनके लाइफ स्पैन्स बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। hmm. hmm. हम्म। हम्म।
तो no one knows exactly what's going to happen, but have you read anything about the future?
hmm. hmm hmm.
Like I, I love talking about the future bro.
इन चीज़ों के बारे में मुझे इतना बात करना सही नहीं लगता, जो कि बिल्कुल ही स्पेक्यूलेटिव चीज़ें हैं, लेकिन what you said about the population rate, that is the reality today. Actually ये होगा ही डेफिनेटली। इंडिया की जो रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी एक बार रीच कर लिया तो ये इसका मतलब ये नहीं है कि एकदम से पॉपुलेशन रिड्यूस होनी शुरू हो जाएगी।
Hmm.
कुछ बीस तीस साल लगते हैं कि वो कैचअप करता है उस पॉइंट तक कि पॉपुलेशन पे उसका असर दिखे।
Hmm.
तो the prediction right now is कि 2060 में इंडिया की पॉपुलेशन पीक करेगी और उसके बाद नीचे जानी शुरू हो जाएगी।
Okay.
और उस पॉइंट ऑफ टाइम तक हम अपनी जो यूथ है इसे एज एन एडवांटेज इस्तेमाल करें, करना चाहिए, क्योंकि जिन कंट्रीज में पॉपुलेशन नीचे जाने लग रही है उनको थोड़ी मुश्किलें हो रही हैं डील करने में, क्योंकि जिस तरह से हमारी इकोनॉमी स्ट्रक्चर्ड है वो ऐसे स्ट्रक्चर्ड है कि अगर हमें ग्रो करना है, ग्रो ग्रोथ बहुत ज़रूरी है हर चीज़ में, किसी भी बिजनेस में, और कस्टमर्स को लाना और प्रोडक्ट्स को से, सेल करना, और ये पॉसिबल नहीं है अगर देश की पॉपुलेशन इंक्रीज नहीं हो रही तो।
Got it. Crazy. Hmm.
तो इकोनॉमी को रिस्ट्रक्चर करना पड़ेगा कि किस तरह से उसे इस इस इससे डिस्कनेक्ट किया जा सके, इस कंज्यूमर के माइंडसेट से कि मतलब हमें और ए, क्या चाहिए, और कंज्यूमर्स चाहिए, और प्रोडक्ट्स को बेचना है, और चीज़ें खरीदो, इसे डिस्कनेक्ट करना चाहिए।
Hmm. Hmm. Hmm.
बट I think ये उस पॉइंट ऑफ टाइम तक हो जाना चाहिए, क्योंकि जब तक 2050-60 आएगा तब तक जो बाकी डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो ऑलरेडी इससे डील कर चुकी होंगी किसी ना किसी तरीके से। अभी क्या कर रही हैं जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जैसे कि यूरोप में पॉपुलेशन नीचे जा रही है तो ये इमिग्रेशन लाना चाह रहे हैं कि और जो जो डेवलपिंग कंट्रीज एजुकेटेड लोग हैं वो हमारी कंट्रीज में आकर रहो ताकि इससे कॉम्पनसेट किया जा सके। जापान जैसी कंट्रीज में इमिग्रेशन की जगह वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं इससे डील करने के लिए। बट let's see कि 10-20 सालों बाद क्या रियल सोल्यूशन निकलता है इस प्रॉब्लम का।
दो क्वेश्चंस है यूरोप के बारे में। पहले तो यूरोपियंस इंडिया के बारे में क्या सोचते हैं, और दूसरी क्वेश्चन है कि यार आप अभी यूरोप में काफ़ी टाइम से रह रहे हो, वहाँ की वाइब और वहाँ की थिंकिंग इंडिया से अलग कैसे है?
हम्म। हम्म। बहुत एस्पेक्ट्स में अलग है, कहाँ से मैं शुरू करूँ, कहाँ <laughs> एक एक
गो फॉर it, पूरा पैराग्राफ बता दो।
एक एक सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मैं बताऊं अगर थिंकिंग कहाँ अलग है तो वो ये है कि यहाँ पर लोग ब्लाइंड ब्लाइंडली प्रेस करने में बिलीव नहीं करते किसी चीज़ को। वियना जो शहर है, मैं काफ़ी बार गया हूँ वियना में, वर्ल्ड की नंबर वन सिटी है, वर्ल्ड्स मोस्ट लिवेबल सिटी की रैंकिंग में नंबर वन है, क्योंकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पर वो one of the best in the world, greenery one of the best in the world. लेकिन यहाँ पर सड़कों पर जाकर किसी से आप पूछोगे कि आपकी क्या राय है कि आपकी आपका जो शहर, आप जिस शहर में रहते हो वो दुनिया का नंबर वन शहर है, लोग आपको बोलेंगे अच्छा ऐसा है क्या, चलो अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद लोग पांच गलतियां गिना देंगे। लोग बोलेंगे कि लेकिन यहाँ पर ये जो है ना ये ऐसा होता है, लेकिन फिर भी ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगती यहाँ पर, यहाँ पर इम्प्रूवमेंट हो सकता है। मतलब लोग हमेशा कुछ ना कुछ कंप्लेन करने के लिए ढूंढ देते हैं, और जो कि एक अच्छी चीज़ है। If you want to improve you need to criticise, you need to see कि कहाँ पर गलत हो रहा है। लेकिन इंडिया में क्या होता है, कुछ भी गलत होता है तो उसे दबा कर रखा जाता है, नहीं भाई हम तो सिर्फ एक अच्छी इमेज दिखाना चाहेंगे, इसे इसे गलत मत बोलो, इसे गलत मत बोलो, सब कुछ हमें एक अच्छी इमेज प्रोजेक्ट करनी है। और इससे एज ए रिजल्ट हो क्या रहा है, लोगों को लगता है कि नहीं India is the best country in the world, हमारा कल्चर बेस्ट कल्चर है, सब कुछ बेस्ट है। अब अगर लोगों को आप यही फीड करोगे बच्चों को कि नहीं India is the best country, India is the best culture, तो बच्चे के माइंड पे क्या परसेप्शन आएगा? उसे लगेगा ठीक है भाई मैं तो बेस्ट कंट्री में रह रहा हूँ, कुछ कुछ चेंज करने की जरूरत ही नहीं मुझे, <laughs> कुछ इंप्रूव करने की जरूरत ही नहीं।
और ऐसा पर्सपेक्टिव, ऐसा पर्सपेक्टिव आपको सिर्फ ट्रैवल के बाद मिलता है।
<laughs>
आपको ट्रैवल डेफिनेटली करना है, इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस में ट्रैवल करना है, work towards it if you don't have the money to, but travel, और फिर आपका पर्सपेक्टिव बदल सकता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली जब आप अलग अलग शहरों में ट्रैवल करते हो, कंट्रीज में ट्रैवल करते हो, तब आपको दिखता है कि वहां पर लोग किस तरह से सोचते हैं। और अक्सर ऐसा होता है कि छोटी छोटी चीजों को लेकर आपको लगेगा कि अच्छा ऐसा भी हो सकता है, लोग ऐसी भी थिंकिंग रख सकते हैं। तो माइंड को वो एक तरह से ओपन अप कर देता है कि आपके माइंड में जो पॉसिबिलिटीज थी वो इतनी थी, अब एकदम से इतनी पॉसिबिलिटीज हो गई, आपको लगता है कि अच्छा ऐसा भी हो सकता है, लोग ऐसा भी करते हैं यहाँ पर।
तो it's it's very helpful in in knowing all this.
hmm. अब कुछ चीज़ें हाईलाइट करना चाहूँगा यार, ये मैंने काफ़ी सारे पॉडकास्ट में इस बात के बारे में बात की है।
Hmm
जो आपने कहा था ना कि इंडिया मोस्टली, मतलब ये जनरलाइजेशन नहीं है, पर मोस्टली ऑन एन एवरेज लोग चीज़ों को ईगो पर लेते हैं कि यार ये कैसे बोल दिया, मेरी थिंकिंग ये है।
hmm hmm हाँ सही बात है। हम्म
वो एक्चुअली क्या होता है, at its core it's taking it on the ego. तो यहाँ के लोगों का ईगो ज़्यादा होता है, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म हम्म
यूरोप, अमेरिका, साउथ अमेरिका, इन सारे रीजन्स की बात की जाए ना तो लोगों की थिंकिंग थोड़ी आउटवर्ड रहती है। As in they live less within their minds.
hmm hmm
ये मैंने ट्रैवल से गेन किया, जहां भी मैंने ट्रैवल किया मैंने ये देखा कि वहां के लोग हमेशा थोड़े आउटवर्ड रहते हैं, पार्क्स में जाकर बैठेंगे, they like getting to know other cultures.
एग्जैक्टली हाँ।
But subcontinent में पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, लोग थोड़े इंटरनल होते हैं, खुद के ही दुनिया में रहते हैं, खुद के ही पर्सपेक्टिव्स में रहते हैं।
हम्म
अगर किसी का कंफ्लिक्टिंग ओपिनियन है तो रादर देन सेइंग हम्म ठीक है मैंने आपसे सीखा कुछ, I don't agree but मैंने आपका पर्सपेक्टिव तो सीखा, लोग ये कहते हैं कि नहीं तुम होता है, लाइक <laughs> ऐसी थिंकिंग होती है यहाँ की।
हाँ।
तो आई
सही बात है, ये बहुत अच्छा तरीका है डिस्क्राइब करने का। मैंने भी ये ऑब्जर्व किया है कि यहाँ पर इंडिया में जो सब कॉन्टिनेंट साउथ एशिया है, वहाँ पर लोग चीज़ों को पर्सनली बहुत जल्दी ले लेते हैं, ईगो पर बहुत जल्दी ले लेते हैं कि कि ऐसा हो गया।
हम्म हम्म वही
और जबकि यूरोप में आप कुछ भी कहोगे लोग बहुत कम पर्सनली लेते हैं, किसी भी चीज़ से ऑफेंड होते हैं, almost next to nothing.
hmm हम्म
Germany में अक्सर कहा जाता है कि नाजीज को लेकर कुछ बोलना नहीं चाहिए, लोग ऑफेंड फील करते हैं, लेकिन रियलिटी में मैंने देखा है इतना नहीं ऑफेंड होते लोग।
हम्म
इंडिया में जितना एक फिल्म को लेकर ऑफेंड हो जाते हैं, उससे कम लोग यहाँ पर इतनी सीरियस चीज को लेकर ऑफेंड होते हैं।
हम्म हम्म ऑफेंस की बात की जाए और कल्चर की बात की जाए तो I feel कि आप पुराने फिल्मों को देखकर बहुत कुछ कह सकते हो कल्चर के बारे में।
हम्म
तो मैंने हाल ही में दो पुरानी फिल्में देखी, गाइड देखी, देवानंद की गाइड देखी, और मैंने छोटी सी बात देखी जिसमें अमोल पालेकर है, और मैंने गुरु भी देखी रिसेंटली।
हम्म हम्म हम्म
चलो गुरु की बात बाद में करेंगे, पर ये दोनों फिल्में की बातें पहले करेंगे।
हम्म
Basically these films are based in the sixties and seventies, और डायलॉग से, स्क्रीन प्ले से आपको ये पता चलता है कि तब लोग कैसे सोचते थे।
हम्म
एंड I feel कि पहले के लोग अगेन वो लोग भी रिस्पेक्ट के बारे में बहुत ज़्यादा बातें करते थे, नहीं लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे।
हाँ।
बाहरी दुनिया, यूरोपियन दुनिया, अमेरिकी दुनिया ऐसे नहीं सोचती।
नहीं।
वो नहीं सोचते कि यार ठीक है, मतलब I take up this new job, I take up this new business. और गुरु की भी बात की जाए, सब लोगों को पता है कि गुरु धीरूभाई अंबानी पर बेस्ड है।
हम्म हम्म
तो धीरूभाई अंबानी जी का चाइल्डहुड दिखाया है, उनका आ, उनकी कॉलेज लाइफ दिखाई है, ये उनका वो अर्ली एंटरप्रेन्योरशिप फेज दिखाया है जब वो अपने पिताजी को कन्विंस कर रहे हैं कि नहीं मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे जॉब नहीं लेना है।
हम्म हम्म
और तभी भी उनके पिताजी ने उन्हें डिस्करेज किया था क्योंकि तब इंडिया में ग्रोथ माइंडसेट नहीं था, तब इंडिया में स्टेबिलिटी माइंडसेट था, रिस्पेक्ट माइंडसेट था।
हम्म हम्म। हम्म।
I feel कि ये स्लोली मेल्ट अवे हो रहा है ग्लोबलाइजेशन की वजह से, YouTube की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से।
हम्म हम्म।
My big bet is that not our generation, I feel कि हमारी जनरेशन भी थोड़ी सी वेस्टेड है, बहुत कम लोग हैं जिनके पास ग्रोथ माइंडसेट होता है, बट जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है, जो टू थाउजेंड्स में जन्मी है, जो टू थाउजेंड टेन्स में जन्मी है, वो उन लोगों का ग्लोबलाइज्ड माइंडसेट होगा।
हाँ। हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म।
एंड I feel कि उन दो जनरेशन में से बहुत ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स निकलेंगे और वो एंटरप्रेन्योर्स की बदौलत इंडिया बदलेगी।
हम्म।
And I strongly feel that, and I know that a lot of people disagree, people don't think, because entrepreneurship का एक नेगेटिव कॉनोटेशन होता है, बिजनेस कैपिटलिज्म का एक नेगेटिव कॉनोटेशन होता है, बट I feel कि इस दुनिया में एथिकल कैपिटलिज्म का भी एक स्टेज uh, बन सकता है।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे
हम्म।
I mean I can't think of anyone, but मैं बनना चाहूंगा एक एथिकल कैपिटलिस्ट कि एनवायरनमेंट को डैमेज मत करो, लोगों को धोखे मत दो।
हम्म। I think Apple is a good example of that. Apple company जो है, हाँ, वो हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी पे अपने सोर्सेज को चलाती है।
या हम्म
जो भी उसके सेंटर्स हैं और जो आईफोन्स बनते हैं, आईपैड्स बनते हैं, कंपनी खुद रिसाइकल करती है उनको और कोशिश करती है कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा रिसाइकल मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जा सके।
हम्म हम्म
तो I think many many more examples will come up.
hmm
एक एग्जाम्पल है मेरा ये जो बैकपैक मैं लेकर घूमता हूँ, ये जिस कंपनी ने बैकपैक बनाया है ये कंप्लीटली कार्बन न्यूट्रल है। तो जितना कार्बन डाइऑक्साइड ये जनरेट करती है अपने प्रोसेस में कि इस बैग को बनाने में जब जो मटेरियल सोर्स किए हैं उसको कॉम्पनसेट करने के लिए उतना ही वो ट्रीज उगाती है, जिससे कि जो भी कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट हुआ है उतना कॉम्पनसेट हो जाए और जो नेट इफेक्ट है, नेट एनवायरमेंटल इफेक्ट मेरे बिजनेस का है वो जीरो निकले या फिर पॉजिटिवली इफेक्ट करे एनवायरनमेंट को।
हम्म I feel कि ये ज- अ, जिस टाइप के बिजनेसेस के बारे में आप बात कर रहे हो वो सस्टेनेबिलिटी बेस्ड बिजनेसेस है।
हाँ।
That is also a big part of the future.
Hmm.
पर I feel ethical capitalism is a lot of things, you know, मतलब not bring corruption into your business, treating treating people well.
Human rights also and yeah I see, yeah that also.
I feel कि उस वो, उसका पोटेंशियल है इंडिया में, वो मेंटालिटी है इंडिया में। वो, अ, नवल रविकांत मेरे एक आइडल है, उन्होंने एक बहुत बढ़िया बात कही है कि अगर आप एथिक्स से काम करोगे तो आपकी ग्रोथ रेट स्लो होगी, डेफिनेटली स्लो होगी as compare to unethical capitalism.
Hmm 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 hmm.
Great example of unethical capitalism would be hate based content. अगर आप uh, बहुत गंदे तरीके से किसी को रोस्ट कर रहे हो, अगर आप uh, किसी और दूसरे यूट्यूबर को देख के ये हमेशा उनके बारे में हेटफुल कंटेंट बनाओ कि नहीं ये गलत बोल रहा है, uh, मैं ही सही हूँ, that's a form of unethical capitalism.
सही बात है। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। सही बात है। हम्म हम्म।
आपको ग्रोथ तो फास्ट मिल रही है, आपको व्यूअर्स मिल रहे हैं, but at the cost of losing those viewers also fast. जितने फास्ट वो आए उतनी ही जल्दी वो छोड़ कर जाएंगे।
सही सही बात है, हाँ। हम्म।
और ये रूल्स बिजनेस में भी अप्लाई होते हैं।
हम्म।
But I definitely feel जैसे कि नवल रविकांत ने बोला कि अगर आपने एथिकल कैपिटलिज्म फॉलो किया तो आपकी ग्रोथ रेट स्लो होगी, बट एंड में आपके बेनिफिट ज़्यादा होंगे और आपकी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, आप सेल्फ एक्चुअलाइजेशन समझा दो क्या होता है, बट uh, आप आप एक बार समझा दो ध्रुव ध्रुव भाई, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब।
हम्म। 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 <laughs> बड़ा बड़ा मुश्किल है इसको डिफाइन करना, बट बट यही है कि अपने से अपने में कंफर्टेबल फील करना और अपनी सराउंडिंग के साथ कंफर्टेबल फील करना, और कैसे डिस्क्राइब किया जाएगा।
<laughs> हम्म तो नवल रविकांत वो नवल रविकांत वो कहते हैं कि यार मैं लाइफ में खुश हूँ।
हम्म। हम्म।
नवल रविकांत कहते हैं क्योंकि उन्होंने एथिकल कैपिटलिज्म फॉलो किया है, स्लोली इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, किसी को धोखा नहीं दिया है। और वो ये कहते हैं कि मैं अब ना लाइफ में एक बहुत पीसफुल मोमेंट तक पहुंच गया हूँ जब मैं हर दिन खुशी से उठता हूँ।
हम्म हम्म।
अगर आपने अनएथिकल कैपिटलिज्म फॉलो किया है, जैसे कि लोग कहते हैं कि पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा अनएथिकल कैपिटलिज्म होता है, uh, काफ़ी सारे बिजनेसेस में अनएथिकल कैपिटलिज्म होता है जहाँ एनवायरनमेंट को हार्म किया जा रहा है, फॉरेस्ट को बर्न किया जा रहा है, विलेजर्स को निकाल निकाला जा रहा है उनके खुद के घर से।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं हाल ही में हिमाचल गया था, वहाँ के लोकल्स कह रहे थे कि इतने सारे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं यहाँ, एनवायरनमेंट को इतना हार्म पहुँच रहा है, बट और एंड लोकल्स को हाइड्रो पावर चाहिए ही नहीं। Instead use solar power, use wind power, इतने ऑल्टरनेटिव सोर्सेज है।
हम्म हम्म।
बट क्योंकि हाइड्रो पावर जनरेट करने के लिए डैम्स की कंस्ट्रक्शन होती है, प्लांट्स की कंस्ट्रक्शन होती है, वहाँ it's likely that money laundering हो रही है, बट फिर भी ये होते जा रहे हैं at the cost of the environment.
हम्म। हम्म हम्म।
That is called unethical capitalism.
True.
कि जो लोग टॉप पर बैठ रहे हैं वो पैसे बना रहे हैं at the cost of harming the environment, harming people and accumulating bad karma.
hmm. hmm.
And karma comes back.
hmm.
I strongly feel that. And according to me, और ये मेरे एक मेंटर भी कहते हैं, राधाकृष्णन पिल्ले सर भी कहते हैं कि अगर बिजनेस कर रहे हो तो कर्मा को भी ध्यान में रख के बिजनेस करो। तो doctor Radhakrishnan Pillai promotes that idea. जितने भी मेरे मेंटर्स हैं सिवाय एक या दो, सभी लोगों ने एथिकल कैपिटलिज्म प्रमोट किया है।
हम्म। हम्म।
वो कहते हैं कि यार karma is a part of business, businesses also contain karma, do good through your karma, support your country, support your people, support the people around you, automatically आपकी ग्रोथ होगी।
हम्म। hmm. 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 हम्म।
ऑब्वियसली आपको बिजनेस के कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करने हैं, प्रॉफिट लॉस के कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करने हैं, प्रोडक्ट स्ट्रैटेजी अप्लाई करनी है, but at the core of it keep ethics and you will grow.
हम्म। हम्म। hmm. True true.
Yeah. आप do you do you feel positive about ethical capitalism in our country?
Yeah, of course, I think of course I think this this would be the way to go.
I am talking about future generations.
और कई कंट्रीज में ऑलरेडी देखने को मिल रहा है, जो जैसे यूरोपियन कंट्रीज में कौन से प्रोडक्ट्स पॉपुलर हो रहे हैं, कौन सी कंपनीज पॉपुलर हो रही हैं जो अपने एनवायरनमेंट की परवाह करती हैं, जो सस्टेनेबल दिखाती हैं अपने आप को, जो वेजिटेरियनिज्म या वीगनिज्म को प्रमोट करती हैं। एक्चुअली ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्रेंड है जो मैंने देखा है एथिक्स के कंपैरिजन में, एथिक्स की बात कर रहे हैं तो बोलो, you are also vegetarian right? तो the first time first time I
Yeah, yeah, yeah. Turned vegetarian after lifelong meat.
first time I visited Germany, यहाँ पे एक मैकडोनल्ड्स तक में एक वेजिटेरियन बर्गर तक नहीं मिलता था, वेजिटेरियन खाना बहुत मिलना बहुत मुश्किल होता था, और ये 2006 की बात है।
Hmm.
और आज इतने वेजिटेरियन रेस्टोरेंट्स हैं और वीगन रेस्टोरेंट्स हैं शहरों में यहाँ पर कि you won't believe it.
Hmm.
तो the change is happening I think.
Yeah, लोग लोग कहते हैं कि the whole yeah, the whole world is turning vegetarian. Uh, and they've been saying this for 10 years, but actually it's happening. COVID की वजह से बहुत लोग vegetarian बन रहे हैं.
हाँ हाँ हाँ, I am I am I am vegetarian.
Are you vegetarian? You're vegetarian also.
हम इसकी बात कर रहे हैं तो एक बार ये भी बोल दूं कि एट the same time लोग इस कॉन्वर्सेशन को सुन के ये ना समझे कि I am against people eating meat, क्योंकि इंडिया में लोग इसको इतना भड़क जाते हैं कि तुम तुम मीट खाता है तो तू बैन हो जाना चाहिए तुझ पे।
Crazy. Same. <laughs>
This also I don't agree with कि if it's your choice basically.
Yeah, same. Personal choice होती है यार.
हाँ, पर्सनल चॉइस है।
पर्सनल चॉइस होती है आपके बॉडी के फिजियोलॉजी और आपके लाइफ के फिजियोलॉजी के अकॉर्डिंग आपको अपनी डाइटरी चॉइसेस बनानी चाहिए।
एग्जैक्टली।
अ, जब मैं पावर पावर लिफ्टर था, नॉनवेज खाता था क्योंकि तभी मुझे उसकी ज़रूरत थी।
हम्म।
With as I aged I realize नहीं, अभी मेरे मुझे मेरी बॉडी को सिर्फ वेजिटेरियन खाने की ज़रूरत है। तो it's a very personal choice यार।
exactly. हम्म।
Um, so Dhruv bhai, very random question before we get to uh, the rapid fire round of the Ranveer show.
hmm.
Uh, random question ये है कि are you related to Ritu Rathee or from Flying Beast?
नहीं नहीं नहीं, not at all. <laughs> Many people ask this question.
<laughs>
मैंने रितु राठी से खुद बात करी थी और हमने <laughs> जाना कि नहीं है कोई relation.
Let's take uh, the Twitter verse questions. तो ये हमने हमारे PODCAST पर हाल ही में इस सेक्शन की शुरुआत की है।
हाँ।
Twitter वर्स क्वेश्चंस में मेरी टीम से और Twitter की दुनिया से एट beerbiceps गाय, वहाँ से हमें क्वेश्चंस मिलते हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चंस भेजे हैं Twitter वर्स ने आपके लिए।
हम्म।
ये शायद हमारा सबसे लंबा Twitter वर्स राउंड होने वाला।
हम्म। अच्छा।
तो Dhruv Rathee, are you ready for the Twitter verse round? ये थोड़ा रैपिड फायर राउंड स्टाइल है, तो शॉर्ट में आंसर कर दो, पर अगर हम टेंजेंट्स पर जाएंगे तो that's fine, no problem, answer it in whatever capacity you feel like.
श्योर श्योर। ठीक है तो ठीक है। हम्म। Hmm hmm.
Okay, तो पहले मैं मेरी टीम्स के क्वेश्चंस ले लेता हूँ।
हाँ।
संचित मेरी टीम से पूछते हैं, uh, आपका भी PODCAST है, तो इंडिया में PODCAST का फ्यूचर क्या है अकॉर्डिंग टू you?
हाँ। हम्म। बड़ा मुश्किल है बताना फ्यूचर क्या है। I think only time will tell. लोगों को एक्चुअली में PODCAST लोग कितना प्रेफर करते हैं as compare to video. Foreign countries में PODCAST पॉपुलर है क्योंकि लोग काम पर जाते हैं और काम पर जाते हुए उसे सुन लेते हैं, लेकिन वेरी हार्ड टू से।
हम्म हम्म पर आपको लगता है कि PODCAST की ग्रोथ होगी? मैंने मैं इस चीज़ को जाकिर खान के साथ बहुत ब्रेक डाउन किया था और जाकिर भाई ने कहा कि it depends on who is making the content.
हम्म।
तो अगर जो इंडिया के टॉप पॉडकास्टर्स है, which is you and me brother, तो जो इंडिया के टॉप पॉडकास्टर्स हैं उन्हें इंटरेस्टिंग कंटेंट बनाना है।
हम्म। <laughs>
अगर कंटेंट अच्छा रहेगा तो शायद पॉडकास्ट की ग्रोथ होगी इस देश में।
हाँ। हम्म हम्म।
I don't know what I what I learned is podcasting is definitely a skill. It's not everyone's cup of tea, but मुझे भी ऑनेस्टली पता नहीं।
मुश्किल है बताना एग्जैक्टली, बट ऑफ कोर्स अच्छा कंटेंट होगा तो लोग और देखेंगे डेफिनेटली।
हम्म, पता I think honestly हम दोनों के थोड़े से सीरियस पॉडकास्ट हैं, बट कुछ मस्ती वाले पॉडकास्ट भी बहुत ज़बरदस्त होते हैं।
हाँ।
जैसे कि मेरा फेवरेट पॉडकास्ट है कान मस्ती, सुना है आपने कभी?
अच्छा। नहीं सुना नहीं मैंने।
uh, बहुत बढ़िया पॉडकास्ट है। होजे कोवाको जो एम टी वी होजे हैं वो होस्ट करते हैं।
होजे को मैं Twitter पे फॉलो करता हूँ, उसके वो वीडियोस देखे, लेकिन पॉडकास्ट नहीं सुना उसका। <laughs>
उनका पॉडकास्ट बहुत सही है, स्पेशली सीजन टू और थ्री तो It's legendary.
अच्छा।
वो को होस्ट करते हैं सिरिल के साथ, सिरिल भी एक इन्फ्लुएंसर है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उनके साथ इस पॉडकास्ट को क्रिएट किया है सुरेश मेनन ने, जो I think India के one of the best mimics है।
अच्छा अच्छा।
वो सचिन की मिमिक्री करते हैं, सैफ की मिमिक्री करते हैं, अर्नब गोस्वामी की मिमिक्री करते हैं।
हाँ हाँ, देखा है मैंने उन्हें, हाँ।
तो उनका पॉडकास्ट बहुत सही है।
डेफिनेटली वो हम्म हम्म।
अ, और और उनके पॉडकास्ट के सेंट्रल थीम्स है poop jokes, fart jokes, urine jokes, वो थीम है उनके पॉडकास्ट की। तो I फील कि हर इंडियन को वो दो पॉडकास्ट तो चेक करने चाहिए, कान मस्ती और uh, शायद एक और कॉमेडी एआईबी का जो पुराना पॉडकास्ट हुआ करता था वो भी बहुत डार्क हुआ करता था।
अच्छा।
That was one my favourite podcast back in the day.
अच्छा अच्छा। पर्सनली मैंने इतने खुद पॉडकास्ट नहीं देखे एक्चुअली।
हाँ यार,
आपका पॉडकास्ट इकलौता पॉडकास्ट है जो मैंने सुना है, उसके अलावा मैं ज़्यादा सुनता नहीं हूँ।
अरे thanks यार। हाँ आई यार मुझे खुद पता नहीं मैं पॉडकास्ट के थ्रू क्या कर रहा हूँ।
हम्म।
पता है ये पॉडकास्ट की शुरुआत मैंने इसलिए की थी क्योंकि आ, मुझे इंग्लिश चैनल बंद करना था। I wasn't able to cope like back I think two years ago, one and half two years ago.
hmm hmm hmm. हाँ।
मुझे बहुत ओवरलोड फील हो रहा था विथ बिजनेस विथ YouTube. तो I was really thinking of switching off the English channel.
हाँ। हम्म।
मेरी टीम ने मुझे बिठा के ये बोला कि नहीं, सबसे ईजी टाइप का कंटेंट क्या है आपके लिए।
हम्म। हम्म।
तो मैंने बोला ठीक है हम पॉडकास्ट स्टार्ट कर लेते हैं, लोग हमें मिलते रहते हैं ऑफिस में, नेटवर्किंग के थ्रू लाइफ में, उनके साथ कॉन्वर्सेशन करने लगता हूँ।
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा।
ये basically it was a form of networking for me, it was a form of getting to know people, and then randomly podcast की शुरुआत हो गई।
hmm hmm. hmm hmm. ट्रू।
तो it was a very very random situation that brought me into podcasting.
Hmm. But काफ़ी यूजफुल है, अब इंफॉर्मेशनल है।
ठीक है, ओके, I guess so यार। Um, देखते हैं। ओके, this is Manish Pandey भाई, he is sort of my mentor in chief at beerbiceps, content king.
hmm. हाँ।
वो आपसे तीन चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं।
हम्म।
दो क्वेश्चन है, ओके ठीक है। पहली क्वेश्चन, तीन चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं: content strategy, research skills, Indian content and its future. आपकी कंटेंट स्ट्रैटेजी क्या होती है? रिसर्च स्किल्स के बारे में आपने बात कर लिया, बट फिर भी उस पर एक लाइन कह दो।
हम्म हम्म। हम्म।
और what is India's content and its future, what is India's future content, pardon me.
ये तो बड़ा मुश्किल सवाल है। फ्यूचर कंटेंट क्या होगा जो आज दिख रहा है हमें?
<laughs>
हर हर फील्ड में अपना एक कंटेंट होगा जो अच्छा चलेगा। और बड़ा मुश्किल है बताना कि एक्चुअली आज से दस साल बाद किस टाइप के कंटेंट को लोग पसंद करेंगे।
हम्म।
बट टाइम के साथ साथ धीरे धीरे हमें ट्रेंड्स दिख सकते हैं कि what people like, what people don't like.
हम्म।
और जैसे कि बॉलीवुड फिल्मों को ले लो ना, कई लोग बोलते हैं कि ये जो मसाला टाइप की बॉलीवुड फिल्में बहुत पुरानी हो गई हैं, मतलब ओवर यूज्ड हैं, लोग उन्हें बहुत हेट करते हैं, लेकिन अभी भी मेजोरिटी जनता उन्हीं को ही देखती है वो जब वो सौ दो सौ करोड़ कमा लेती हैं वो फिल्में।
हम्म।
तो इस तरह से क्या चेंज आएगा क्या नहीं आएगा बड़ा मुश्किल है बताना।
हम्म। बोल नहीं सकते। हम्म, ठीक है। और आपके कॉन-, आपकी कंटेंट स्ट्रैटेजी क्या होती है लाइक खुद के लिए?
कंटेंट स्ट्रैटेजी क्या हुआ एग्जैक्टली, कैसे डिफाइन करोगे इसे?
म-, मतलब आप आपने अगले दो महीने के लिए आप किस टाइप के वीडियो बनाने वाले हो, कौन, कैसी स्टाइल से वीडियो बना रहे हो?
हम्म।
अ, मान लो आप व्लॉग्स बना रहे हो तो आप, आपके दिमाग में क्या रहता है व्लॉग्स बनाने से पहले? At the start of January आप फेब और मार्च के बारे में क्या सोच रहे हो, वो होती है कंटेंट स्ट्रैटेजी।
हम्म। अच्छा, तो फेब्रवरी के बारे में मेरा नेक्स्ट प्लान है कि मेरी नेक्स्ट ट्रिप कौन सी होगी। स्वीडन का मैंने प्लान किया है।
<laughs>
<laughs> तो वहाँ पर क्या करना है, वहाँ पर कौन सी एक्टिविटीज़ करनी है, वो मेरे दिमाग में रहता है। और और क्योंकि मेरा वैसे तो जो मेन चैनल पे कंटेंट है वो ऑफन न्यूज़ रिलेटेड रहता है, तो I think उसमें कोई स्ट्रैटेजी ज़्यादा अप्लाई नहीं होती।
हम्म।
As soon as I feel कि इस इशू पर वीडियो बनाना चाहिए, then I start working on it.
आपको लगता है आप अभी भी इवॉल्व कर रहे हो as a YouTuber?
Definitely हाँ। कुछ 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 चीज़ें हैं मतलब जो मैंने पहले से ही तैयार कर रखी हैं कि ये प्लान, ये प्लान्स है मेरे और इस टाइप का कंटेंट थोड़ा बनाना है, तो that I am thinking a bit ahead apart from the news content.
And hmm, hmm, uh, okay. और मनीष भाई की दूसरी question, this is from at join to Manish, what does Dhruv Rathee learn with every single video that he creates?
A lot actually. मैं खुद ट्राई करता हूँ कि एवरी सिंगल वीडियो, जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, चाहे वो किसी भी चीज़ पर हो, उसमें कुछ ना कुछ ऐसा हो जब लोग उसे देखें तो उन्हें देखकर लगे अच्छा मैंने कुछ नया सीखा है यहाँ पर। जैसे कि कोरोना वायरस का, का जब म्यूटेशन हुआ था तो वो एक न्यूज़ रिलेटेड टॉपिक था, लेकिन जब मैंने वीडियो बनाया तो उसमें एक कुछ ना कुछ एजुकेशनल एस्पेक्ट ज़रूर रखा और उसमें एजुकेशनल एस्पेक्ट था कि म्यूटेशन क्या होता है, कैसे काम करती है, और थोड़ा एवोल्यूशन के बारे में मैंने बात करी थी। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जब भी वो न्यूज़ रिलेटेड टॉपिक से होती हैं तो I myself learn a lot sometimes, जब मैं उसके बारे में पढ़ने चलता हूँ कि एवोल्यूशन कैसे काम करती है, चार्ल्स डार्विन, म्यूटेशन, हर वीडियो में मैं ट्राई करता हूँ कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर हो, और हर वीडियो से मैं भी कुछ नया सीखता हूँ इस रीज़न की वजह से।
क्रेजी। ओके, संचित केसवानी की एक और क्वेश्चन है, ये भी मेरे टीम मेंबर है, थोड़ी सी हरामीपन फ्यूल्ड क्वेश्चन है, but I think relevant question है।
हाँ।
क्या लोग बट स्पेशली लड़कियाँ इंप्रेस हो जाती है आपके नॉलेज की वजह से? ये मैंने खुद जो मैंने कहा ना पॉडकास्टिंग स्किल्स होती है, people get impressed with my social skills and communication skills.
हाँ हाँ।
क्या आपने ये देखा, ये चेंज आई है आपकी लाइफ में कि लोग बहुत जल्दी से इंप्रेस हो जाते हैं आपके दिमाग के साथ? और ये YouTube की देन है, ये हमारे करियर की देन है कि हम करियर के लिए रिसर्च करते हैं, पढ़ते हैं, बट लोग भी इंप्रेस हो जाते हैं कि शिट ये क्या है। ये आपके साथ हुआ है?
मैंने हाँ मतलब लोग एक्साइट होते हैं मिलकर, कुछ लोग इम्प्रेस हो जाते हैं, लेकिन इसका मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि मैं on a day to day basis लोगों से मिलता नहीं हूँ जो मुझे जानते हैं, मतलब कंटेंट देखते हैं, तो I don't have much experience with this. <laughs>
<laughs> ठीक है, कूल। आई आई मीन अगर आप बॉम्बे में अ, आपका घर है तो आप आपकी नेटवर्किंग गेम ऑटोमेटिकली स्ट्रांग बन जाती है, आप अलग-अलग टाइप के लोगों से मिलते हो।
डेफिनेटली मैं सोच सकता हूँ।
I have definitely seen it.
मैं जब बॉम्बे खुद आया था तो मैं मैंने एक्सपीरियंस किया था कि कैसा लगता है एक इन्फ्लुएंसर बन के, एक <laughs> एक मिनी सेलिब्रिटी बन के।
<laughs> अ, हाँ यार, and you know I love mini celebrityhood.
<laughs>
मुझे सेलिब्रिटी सेलिब्रिटी बनना नहीं है, मुझे अपनी प्राइवेसी भी अच्छी लगती है, मुझे रोड पर, हाँ, रोड पर वॉक करना अच्छा लगता है, ट्रैवल करना अच्छा लगता है।
हाँ, वो ज्यादा हो जाएगा। <laughs>
It's a very nice comfortable level of fame.
हाँ
और मैंने ये भी देखा है कि बॉम्ब-, इंडिया में जनरली, बॉम्बे में स्पेशली यूट्यूबर्स के लिए बहुत रिस्पेक्ट होता है, स्पेशली अगर आप थोड़े से, अ, एक्सपीरियंस यूट्यूबर हो तो आपके लिए बहुत रिस्पेक्ट होता है from all the communities, from the film fraternity, from the business community, uh, because the business community respect you as another startup and the film fraternity respect you as a self made person कि ये खुद से ऊपर आया।
हाँ। हाँ। hmm hmm. या ट्रू ट्रू True.
So it's a very nice life as a YouTuber. अगर मेरा फेम नीचे चला गया इसके बाद तो I actually, I, I won't, I won't be sad.
हम्म हम्म
I look back at it as wow यार, those were the beautiful days.
hmm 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 hmm
Um, it's, it's, it, it is its own high.
Hmm
Uh, it does have a sense of power that comes with it, but again, it's about just enjoying it and not really using your power to fuck around.
hmm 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 Hmm.
Like just ethical capitalism.
हाँ।
So, uh, <laughs> that's what I'll say, bro. <laughs> uh, okay, ये थोड़े, थोड़ी हटके क्वेश्चन है।
<laughs> हाँ।
इन्फोटेक स्पेस आपसे पूछते हैं।
हम्म।
My question to Dhruv Rathee is, does Dhruv follow minimalism? Why is he wearing simplistic t-shirts?
इन स- कुछ एस्पेक्ट्स में मतलब, या फिर कह सकते हो मतलब ऑलमोस्ट मेजोरिटी ऑफ एस्पेक्ट्स में कि जब भी ट्रैवल करना होता है, हर बारी अगर मैं ये सारी इक्विपमेंट लेकर चलूँगा, ये लाइटें जो लगी हैं, स्टूडियो लाइट्स, ग्रीन स्क्रीन यहाँ पर लगा हुआ है, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा।
Minimalism आप फॉलो करते हो वैसे लाइफ में मिनिमलिज्म?
तो मैं चीज़ों को हमेशा मिनिमाइज करने की कोशिश करता हूँ। इससे पहले, अभी तो अपार्टमेंट में मैं रहता हूँ अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, इससे पहले मैं एक सिंगल रूम में रहता था, तो वहाँ पर ज़्यादा जगह नहीं थी। तो ऑब्वियसली मेरी हैबिट यही थी कि चीज़ों को मिनिमाइज रखा जा सके, कि कम से कम कपड़े हों, कम से कम ऑब्जेक्ट्स, प्रोडक्ट्स घर में हो।
हम्म।
तो कोशिश यही रहती है मतलब, क्योंकि जितनी ज़्यादा चीज़ें होंगी, जितना ज़्यादा क्लटर होगा ना, फिर माइंड भी उतना ज़्यादा क्लटर्ड फील करता है।
हम्म। अ, ये भी एक टीम मेंबर है, सत्यम पांडे, ये पूछ रहे हैं what does average Europeans think about India? Europeans की राय क्या है इंडिया को लेकर?
Um, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ऐसे जनरलाइज करना तो बहुत मुश्किल है क्योंकि हर इंसान की अलग अलग नॉलेज होती है, वो भी इंडिविजुअल्स हैं, यूरोपियंस भी <laughs> तो हर इंडिविजुअल की अपनी राय होती है। लेकिन कुछ चीज़ें मैंने जो कॉमन देखी हैं, एक है कि इंडियन खाने को लोग बहुत इंडियन से एसोसिएट करते हैं, लोग इंडियन खाना बहुत पसंद करते हैं यहाँ पर। दूसरा है बॉलीवुड फिल्में, और तीसरा होगा इंडियन कल्चर जो है योगा के सेंस में और स्पिरिचुअलिटी और मेडिटेशन, इन चीज़ों से एसोसिएट करते हैं लोग।
हम्म। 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 आपका इंटरेस्ट है मेडिटेशन में, स्पिरिचुअलिटी में? ये रणवीर एट beerbiceps गाय की क्वेश्चन है।
आप जितना नहीं है <laughs> कुछ एक्सटेंट तक कह सकते हो, लेकिन नहीं, उस सेंस में नहीं करता कि मेडिटेशन मतलब एक टाइम निकाल कर सिर्फ मेडिटेट किया जाए।
<laughs> पर करते हो मेडिटेशन? हम्म। आपको लगता है फ्यूचर में करोगे?
I think जो मैं करता हूँ वो मेडिटेशन से कंपेरेबल ही है कि कई बारी जब रिलैक्स करना होता है, be in the nature, just observe your surroundings, जो आसपास आवाज़ें आ रही हैं, जो दिख रहा है, उन चीज़ों को ऑब्जर्व करो और माइंड को खाली रखो।
हम्म।
तो I think this is a form of meditation, right?
आप हम्म, आप it's a form of karma yoga कि be in the moment.
अच्छा, हाँ,
I know you as a person, और honestly bro, I am gonna be straight up with you because I feel I have that equation with you, but there's a lot of people who have a bad image about you because maybe their opinions don't align with yours.
हाँ,
But I know you off camera and I know you're a good person.
हाँ, hmm, hmm, hmm,
So I know you're someone who doesn't hurt other people, you're professional, all these things.
hmm, hmm,
Um, you are a karma yogi in many ways because you're very honest with your work. And I feel like that's why the universe is rewarding you also so much.
Hmm, hmm,
Because you, you put your heart and soul in your work and you know, you, you respect your audience, you, you do justice to your work.
Hmm,
So you are a karma yogi right now. But again, लोग कहते हैं कि अगर आपको योगा में ग्रो करना है, आपको वो, अ, चारों फैक्टर्स पर फोकस करना है।
अच्छा,
आप, अ, इन मेनी वेज आप हठ योगी भी हो क्योंकि आप अपना बॉडी का ख्याल रखते हो, बट उसके साथ साथ भक्ति और क्रिया, बट वो बहुत पर्सनल चॉइस है।
हम्म, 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 hmm, हाँ।
फिर से you need to be ready for it from the inside. At startup analysis asks, what is the future of politics in 2030?
I think it depends on the people, क्योंकि पॉलिटिशियंस कहाँ से आते हैं, लोगों से ही आते हैं, लोग ही उनके लिए वोट करते हैं। अगर आज से दस सालों बाद लोग अभी भी धर्म को देखकर वोट देंगे, कास्ट को देखकर वोट देंगे, तो उसी टाइप के पॉलिटिशियन आएँगे जो मंदिर बनाने की बात करेंगे, कास्ट में इसकी बात करेंगे। और अगर लोग काम को देखकर वोट देंगे, एजुकेशन, हेल्थ केयर, तो उसी टाइप के पॉलिटिशियन आएँगे। तो लोग पॉलिटिशियंस उसी, उसी तरह से अपने आप को अडेप्ट करते हैं जिस जहाँ पर मेजॉरिटी ओपिनियन जाता है, क्योंकि उन्हें वोट जीतने हैं, उन्हें मेजॉरिटी वोट जीतना है।
Hmm.
तो ये लोगों पर डिपेंड करता है।
Hmm.
इस सवाल का सही जवाब यही होगा।
Content drives culture, culture drives society. So I feel कि जिस तरह का कंटेंट अगले दस सालों में निकलेगा, I know people लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं।
डेफिनेटली ये बहुत ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट सही बताया आपने, क्योंकि मीडिया भी लोगों के माइंड को इन्फ्लुएंस करता है। अगर मीडिया पर कॉन्स्टेंटली ऐसी चीज़ें चलेंगी जो धर्म से रिलेटेड होंगी तो लोगों के माइंड भी उसी से ही इन्फ्लुएंस्ड होंगे। लेकिन अगर मीडिया बदल जाएगा, लोग जो कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं वो बदलेगा, इंटेलिजेंट होगा, लॉजिकल होगा, तो लोग भी उसी तरह से ही सोचेंगे डेफिनेटली।
आई थिंक धर्म पर कंटेंट बनाना बुरी बात नहीं है, बट अगर आपके धर्म में कोई भी हेट इन्वॉल्व है, कोई भी गुस्सा इन्वॉल्व है, वो गलत होता है, क्योंकि धर्म और गुस्सा it's just two opposing things. किसी का भी धर्म, before being a Hindu, Muslim, Christian, Buddhist, Sikh, your first dharma should be be a good person, you know.
सही बात है, हाँ।
दूसरों को गाली मत दो, दूसरों पर एंगर मत फेंको। I I just that's just my opinion.
सही, ये ये एक्चुअल डेफिनेशन है, लेकिन रियलिटी में जो मीडिया करता है और जिस तरह पे जब मैं कहता हूँ कि पॉलिटिशियंस धर्म की बात करते हैं तो वो इस वाले धर्म की बात नहीं करते। धर्म का मेरा मतलब है कि दूसरे धर्म धर्म को गाली दो, अपने धर्म को दूसरे के अगेंस्ट रखो और एक अस वर्सेस देम की मेंटालिटी क्रिएट करो कि देखो वो दुश्मन है यहाँ पर, हम यहाँ पर हीरोज हैं। तो वो हमेशा नेगेटिव एस्पेक्ट से ही यहाँ पर बात करी जाती है धर्म की, जब भी मीडिया या पॉलिटिशियंस बात करते हैं तो। और पॉजिटिव में मैं कहूँगा आप जैसे कंटेंट बनाते हो वो पॉजिटिव टाइप का धर्म हो गया।
और but that's again not everyone's cup of tea. मुझे पता है कि मेरे कंटेंट के लिए कम कंज्यूमर्स है, क्योंकि मेरा कंटेंट थोड़ा अनकंफर्टेबल कंटेंट है। It makes you think, it makes you want to change, and ये हर इंसान के बस की बात नहीं है, एंड दैट्स फाइन.
हाँ। हम्म।
इसलिए हमने beerbiceps व्लॉग्स की शुरुआत की है, जहां मैं फुल <laughs> लेट लूज करता हूँ।
हाँ।
पर
हाँ।
I don't know bro, I don't know what the future will hold honestly. मेरा होप ये है, मेरा होप ये है कि लोग अच्छा कंटेंट कंज्यूम करने लगे।
Same same.
You know ऑनेस्टली मैंने ये एक चीज़ देखी है हमारे पॉडकास्ट के साथ ही, जब हमने पॉडकास्ट की शुरुआत की थी ऑन एन एवरेज, ठीक है, we dropped from 250k or 300k views on an average on self-help content, which is anyway low compared to the rest of YouTube, but we dropped down to 20k views or 30k views when we started podcast content.
hmm. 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 अच्छा।
That's how not interested people were in podcasts. और फिर ग्रेजुअली प्रियंका चोपड़ा को लाकर, बॉलीवुड को लाकर, थोड़े से क्रिकेटर्स को लाकर, और फिर बिजनेसमैन को लाकर, स्पिरिचुअल लीडर्स को लाकर, हमने वो कंटेंट को अपवर्ड राइज, हाँ, I I won't say I feel like content का लेवल वही था, पर इंटरेस्ट लेवल्स कम थे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म। इम्प्रूव किया है। हाँ। हाँ। तो अब व्यूज बढ़े हैं ऑन एवरेज।
मतलब uh, हाँ, तो इवन वो जो पुराने पॉडकास्ट है हमारे, दे कॉन्स्टेंटली गोइंग अप।
अच्छा।
I believe in creating content that has a very long shelf life. मतलब पचास साल बाद भी लोग इसी वीडियो को देखेंगे।
हम्म हम्म। सही बात है। हम्म।
Uh, और and the way I look at my content is मैं एक इंटरनेट पर एक बुक लिख रहा हूँ। This is one of my businesses and I am going to create many more things that also stay for hundred years, but content is just one thing.
hmm. hmm hmm. hmm
तो कोई भी कंटेंट पीस बनाने से पहले, that's why मैं अपने पॉडकास्ट में करंट अफेयर्स के बारे में इतना बात नहीं करता हूँ, क्योंकि करंट अफेयर्स है, फ्यूचर अफेयर्स नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म, सही बात है।
बट मैं फ्यूचर के बारे में बात करता हूँ क्योंकि शायद फ्यूचर में लोग ये देख के कहें कि ये हो गया, like <laughs> so that's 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 my logic.
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा।
But podcast grows with time, और लोग कहते हैं कि जो हिंदी कंटेंट कंज्यूमर्स है वो भी कंज्यूम करेंगे podcast.
हम्म। Hmm hmm.
The best case scenario for me is शायद पाँच साल बाद मैं एक डेली पॉडकास्ट स्टार्ट करूँ और तब कंज्यूमर्स होंगे उतने।
हम्म।
Then you are a real thought leader, you know, like this is this is still your you're being a content creator.
hmm. hmm hmm. Like Joe Rogan.
और तब शायद या तब that's five ten years away for Indian for an Indian podcaster to talk about current affairs on a daily basis.
हाँ। hmm.
India is not ready for it yet.
सही बात है।
India को पता भी नहीं पॉडकास्ट का मतलब क्या है।
hmm hmm.
तो अगर आपको एक्चुअल डेली शो बनाना है वो शायद 2025 में बनेगा, I think 2025 या 26, but that's just how I look.
सही। हम्म हम्म।
Do you agree? What do you think?
नहीं, सही बात है। अभी अभी इस लोग इसके लिए रेडी नहीं है डेफिनेटली। लोगों को इस टाइप का कंटेंट इतने लोग कंज्यूम नहीं करते हैं।
पता है जब विराट कोहली मेरे पॉडकास्ट पर आएँगे, शाहरुख खान मेरे पॉडकास्ट पर आएँगे, तब लोगों को पता चलेगा कि शिट ये भी एक कंटेंट टाइप होता है और ये इंटरेस्टिंग कंटेंट टाइप होता है।
सही बात है। हम्म हम्म।
Again it's it's sad that you have to use Bollywood and cricket as a bait. पहले मिठास के लिए बॉलीवुड और क्रिकेट डाल दो, लोगों को खींचो और फिर uh, उसके बाद आप साइंटिस्ट ला सकते हो।
हम्म हम्म।
मुझे भी साइकोलॉजिस्ट लाने हैं, साइंटिस्ट लाने हैं, but the audience is not ready for it.
hmm hmm. हम्म हम्म।
तो What can I do?
सही बात है। हाँ। हम्म
मतलब मान लो अगर मैंने तीन चार बिजनेसमैन को भी बैक टू बैक लाया तो लोग क्रिटिसाइज करने लगते हैं कि ये क्या बोरिंग हो गया, ये वो, फिर कोई <laughs> मेन स्ट्रीम लोगों को लाना पड़ता है।
हम्म। हाँ हाँ। <laughs> पर ironic बात यह है कि अगर लोगों को सही में इम्प्रूव करना है तो इस टाइप का कंटेंट अक्सर बोरिंग ही होता है।
If I could I would make every pod. हाँ,
<laughs>
क्या करें? I mean you know there is a way to make it interesting.
हाँ। But there is a limit to it कि उस सेंस में एंटरटेनमेंट नहीं हो पाएगा अगर आपको एक्चुअली में कुछ सीखना है इससे तो।
I also feel कि वो जो अगले जनरेशन की बातें हम कर रहे थे ना, the two thousands and two thousand tens, उन लोग की मेंटालिटी बहुत अलग है।
hmm.
वो बहुत नॉलेज हंग्री है, वो डेटा हंग्री है और वो ग्रोथ हंग्री है।
हम्म हम्म।
हमारी जनरेशन से बहुत ज़्यादा ग्रोथ हंग्री है।
हम्म। एक्चुअली इसमें पता नहीं कि ये जो नई जनरेशन है ये एक्चुअली में ऐसी निकलेगी या एक इसका ऑल्टरनेटिव भी हो सकता है, दूसरी तरफ भी जा सकती है चीज़।
So my hope is those two.
और वो कैसे, क्योंकि आज के दिन जितनी भी चीज़ें इंटरनेट पर अवेलेबल हैं बहुत सारी एल्गोरिथम्स के थ्रू डिजाइंड है। क्या इस नई जनरेशन को एल्गोरिथम्स ही फीड करेंगे जो वो सुनना चाहते हैं, जो वो देखना चाहते हैं, और एक ऐसा फीडबैक लूप बन जाएगा जो उनकी क्रिएटिविटी और थिंकिंग को और भी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर देगा। ये भी हो सकता है आने वाले टाइम में।
मैंने इसी चीज़ के बारे में मेरे एक दूसरे मेंटर कैप्टन रघु रमन से बात की थी। उन्होंने कहा था कि your generation is the mental health issues generation, सबके मेंटल हेल्थ इश्यूज होने वाले हैं सोशल मीडिया की वजह से, एल्गोरिदम्स की वजह से।
हम्म। हम्म।
तो मेंटल हेल्थ इश्यूज बेसिकली आपके दिमाग के अंदर की एक बीमारी होती है, it's very natural, it's a biological problem, ठीक है।
hmm. हम्म हम्म।
तो जब लोगों को, जब लोग वो बीमारी से गुजर रहे होंगे तो they will look for escapes, they will look for help, they will look for medicine that is not physical. और तब ऐसा कंटेंट डिस्कवर होगा कि ओके ये होती है स्पिरिचुअलिटी, ये होती है सेल्फ हेल्प, ये होते हैं फिजिकल फिटनेस के बेनिफिट्स फॉर मेंटल फिटनेस।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो when you are forced you know into a situation when your back is against the wall, that's when you go for heavy content.
hmm hmm.
और एंड ऑनेस्टली मैं ओवरवेट था for most of my life.
हम्म।
When I was a teenager I was overweight, और आई थिंक 16 साल की उम्र में मे-, मेरे 3 सर्जरीज हो गए, 2 शोल्डर सर्जरी हुए, एक गॉल ब्लैडर की सर्जरी हुई, और उसके बाद मुझे फिजिकल फिटनेस की इंपॉर्टेंस पता चली और फिर beerbiceps बना।
हम्म। अच्छा।
And everyone from the younger generation I feel will have lots of mental health issues and they'll be forced into watching self-help. That's just my theory.
hmm Hmm.
Again, ये शायद मेरी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक थियरी हो सकती है, बट मैंने डेमोग्राफिक चेंजेस भी,
नहीं, it seems likely, हाँ, सीम्स लाइकली।
आई मीन, हो सकता है। Uh, एंड आई ऑल्सो नो कि जो कंटेंट मैं अब बना रहा हूँ ये शायद 4-5 साल बाद डिस्कवर होने वाला है, क्योंकि हम हमारे पुराने पॉडकास्ट, आई मीन जो पुराने पॉडकास्ट के एपिसोड्स हैं जो एक साल पहले शूट किए गए हैं, उनमें बहुत ज़्यादा व्यूज़ और डाउनलोड्स आ रहे हैं।
हाँ। हम्म।
स्पेशली लॉकडाउन के दौरान लोगों ने हमारे फर्स्ट फ्यू एपिसोड देखे विराज के साथ, यूट्यूबर्स के साथ।
हाँ हाँ, अच्छा।
So my hope is that if you go that strategy of creating evergreen content, तो at some point in the next 50 years it will get picked up.
hmm. definitely. And और ये एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रास्ट है जिस टाइप का कंटेंट मैं बनाता हूँ, जो कि बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होता है, एक व्यूज में पीक देता है, लेकिन उसके बाद आज से एक साल बाद किसी को इंटरेस्ट नहीं है देखने में कि आज क्या हुआ था।
नहीं, बट, बट ये वही बात हो गई ना कि आप, आपका और मेरा एंड गोल वही है कि लोगों की थिंकिंग बदलनी है। मैं थॉर हूँ, आप आयरन मैन हो, हमारे स्ट्रेंथ्स अलग है।
हम्म। हम्म हम्म।
यू नो, एक, एक किसी के पावर्स ये है, किसी के पावर्स वो है, बट एंड गोल वही है कि
हम्म, सही बात है।
you know we want to change the world. But let let's see let's see what happens in the future bro.
hmm hmm. हाँ।
Um, okay, this is this is interesting.
Hmm.
Uh, Varul Chaturvedi asks, ask Dhruv, did Dhruv get any death threats if someone has found his video offensive? Death threats मिले आपको?
जो सीरियस वाले हैं वो सिर्फ आयरॉनिकली किसी पॉलिटिकल वीडियो के लिए नहीं, वो एक मूवी के ट्रेलर पे रिएक्शन पे मिले थे। जब मैंने <laughs> वो केजीएफ मूवी पे रिएक्शन दिया था और मैंने बोल दिया था, उसका मजाक उड़ा दिया था, तो लोग उससे इतना ऑफेंड हो गए थे।
<laughs> बट ये, ये क्या हुआ था? I don't know about this control. क्या हुआ था?
मैंने मेरी मैंने और मेरी गर्लफ्रेंड ने रिएक्ट किया था उस ट्रेलर के ऊपर, तो हम ट्रेलर को देख रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, हंस रहे थे, तो लोग उस पर ऑफेंडेड फील हुआ कि कैसे तुम इस सीन पर हंस लिए। एक सीन था जिसमें वो जो मेन हीरो है इस फिल्म का, एक रॉकेट लॉन्चर से या कुछ गन गन चलाता है और वो जीप हवा में उड़ जाती है ऐसे, तो मैं उस पर हंस लिया कि ये क्या फिजिक्स है, ये तो मतलब गोली ऐसे आई और जीप ऐसे उड़ गई। तो लोग उससे इतना ऑफेंड ऑफेंड फील करने लग गए
हाँ। <laughs>
कि डेथ थ्रेट्स तक देने लग गए।
जब आपने ये रिएक्शन वीडियो बनाया, आपने सोचा कि इतना ऑफेंस लेंगे लोग?
कोई आइडिया नहीं था मुझे, मुझे पता भी नहीं था कि लोग इतने क्लोजली एसोसिएट करते हैं अपने आप को एक मूवी से। बाद में मैंने थोड़ा पढ़ा इसके बारे में तो पता चला कि कुछ लोग ऐसे हैं जो साउथ इंडिया के कुछ फिल्म इंडस्ट्री में कोई एक्टर की डेथ हो जाती है तो लोग सुसाइड कर लेते हैं। ऐसे केसेस एक्चुअली में देखने को मिले हैं।
हम्म हम्म Crazy यार।
It's very sad.
ये ये पता है इंडिया की स्ट्रेंथ भी है और इंडिया का वीकनेस भी है। स्ट्रेंथ ये है कि आप इमोशंस को पैशन में बदल सकते हो और वीकनेस ये है कि इमोशंस आपके ऊपर टेक ओवर कर सकते हैं।
हम्म। हाँ, ओवर पावर कर सकते हैं और कंज्यूम कर सकते हैं आपकी पूरी जिंदगी को।
हाँ हाँ। और और as far as possible try making emotions your strength, put it into business, make businesses.
हाँ,
Uh, that's genuinely what I feel यार। Uh, वरुल चतुर्वेदी पूछते हैं कि uh, क्या आपने इंडिया मूव बैक करने का सोचा है? His specific words are why can't Dhruv change the country while being within India itself?
I can, there is no restriction to it, पर कई रीजंस हैं कि अभी मैं इंडिया में क्यों नहीं हूँ।
Hmm.
फ्यूचर में डेफिनेटली मे बी अगर मेरे को लगा कि इंडिया में शिफ्ट होना चाहिए, कर सकता हूँ। एक रीज़न तो ये है कि मैं पर्सनल लेवल पे क्या गोल है मेरा, पर्सनल लेवल पे गोल है कि टू मैक्सिमाइज my happiness और I do what I want to do.
Hmm.
और मुझे लगता है ट्रैवलिंग करनी है मुझे, तो यहाँ पे रह के मैं ट्रैवलिंग ज़्यादा आसानी से कर सकता हूँ।
Hmm.
दुनिया भर में मुझे ट्रैवल करना है और एक जगह रहने का मुझे कोई इतना शौक नहीं है।
नहीं, और ये पता है, ये भी ना मोस्टली भारतीय समाज में लोग समझते नहीं कि नोमैडिक लाइफस्टाइल भी एक रियलिस्टिक चीज़ होती है। 2021 में बहुत लोग नोमैडिक लाइफस्टाइल्स को अडॉप्ट करते हैं, बट क्योंकि आप यूरोप में बैठे हो ना, लोगों को ये लगता है उसे क्या है, यूरोप में बैठा है या इंडिया में नहीं है, but that's not that's not the case.
एग्जैक्टली। हाँ हाँ, मेरा मैं, मैं खुद चाहता हूँ कि मैं कॉन्स्टेंटली ट्रैवल करता रहूँ, एक जगह से दूसरी जगह रहूँ, एक एक शहर में जाकर रहूँ, एक दूसरी कंट्री में कुछ टाइम के लिए रहूँ और वहाँ से सीखूँ। मेरे को मैं खुद पसंद नहीं है कि एक जगह पे ज़्यादा रहना।
Hmm. हम्म, नहीं, I I completely get it यार। शायद मेरे फोर्टीज़ में और फिफ्टीज़ में मैं भी ऐसे ही खुद की लाइफ को देखता हूँ। आई फील अभी I want to take on that hunt of business.
हाँ
I just, it's something that stimulates me on a very deep level.
हाँ हाँ। और एक दूसरा माइनर रीज़न भी है यहाँ पर, और वो रीज़न है कि जो सोसाइटी से प्रेशर आता है और जो कह सकते हो कि गवर्नमेंट से प्रेशर आता है जब कुछ ऐसा कंटेंट बनाया जाता है, तो बाहर रहकर ऐसा कंटेंट बनाना ज़्यादा आसान है एज कंपेयर टू इंडिया में रहकर।
Um, हम्म।
इंडिया में कुछ कुछ भी ज़्यादा आउटस्पोकन होंगे तो ना साइड में ये पड़ोसी बोलना शुरू हो जाएंगे, क्या करने लग रहा है, बंद कर दे करना, दूर के रिश्तेदार बोलने लग जाएंगे क्या टाइम वेस्ट करने लग रहा है, हमारे को प्रॉब्लम हो रही है इससे।
हम्म, हम्म,
मतलब ये भी नहीं कि गवर्नमेंट तो फिर भी नेक्स्ट लेवल है, आपके आसपास के जानने वाले लोग भी चीज़ों को, क्योंकि इंडिया जैसा हमने पहले बात करी एक बहुत ही ऐसी सोसाइटी है जिसमें लोग आसपास के लोगों को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, तो कुछ भी खुद से फ्री माइंड से करना इतना आसान नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। People need to let go of their own ego and sense of self-respect यार। जब ये होगा ना इंडिया में, एंड I feel कि the next generations will let go of it a little bit, uh, again because of globalization.
हाँ,
अगर इंडिया को वर्ल्ड से कोई चीज़ सीखनी चाहिए, वो चीज़ होनी चाहिए ये कि please let go of your sense of ego and self respect और एंड स्टेटस।
ट्रू। हम्म,
लाइफ में और बहुत सारी चीज़ें होती है, वेल्थ बनाओ, सीखो, उन चीज़ों से प्लेजर लो, and don't let let ego and status games pull you down यार।
एग्जैक्टली। हम्म,
अमान डी पूछते हैं, टीनेजर्स और यूथ ऑफ इंडिया के लिए क्या मैसेज है?
बहुत से मैसेजेस हैं। मैं मैं एक्चुअली एक सीरीज़ बना रहा हूँ आने वाले टाइम में जो स्पेसिफिकली फोकस करेगी यूथ पर और टीनेज पर, लेकिन एक शॉर्ट में बोलना हुआ तो मैं यही कहूँगा, वो करो जो आपको एक्चुअली करने में इंटरेस्ट है, अपना पैशन ढूंढो, और जो लोग क्या कहते हैं उनकी मत सुनो, खुद से सोचो, खुद से ढूंढो क्या करना चाहते हो, अपना पैशन ढूंढो।
हम्म, हम्म, हम्म। Crazy crazy bro. Okay, Harsh Chandel 18 direct सवाल पूछ रहे हैं, क्या YouTube से सच में इतना पैसा आ सकता है कि ध्रुव और जूली दोनों अपना मिनी वर्ल्ड टूर में कंटिन्यूसली लगे हैं, and what he learn from every travel destination? तो पैसे की क्वेश्चन है पहले, और फिर ट्रैवल डेस्टिनेशंस की क्वेश्चन है, favourite travel destinations and what you learn from it.
हाँ। hmm hmm Hmm.
But what are your answers brother?
Um, पैसे की जब बात करते हैं यहाँ पर, YouTube से डेफिनेटली आ सकता है और आपको भी पता ही होगा, लेकिन मैं उससे एक लेवल आगे जाता हूँ।
Hmm
मैं सोच, मैं जब भी कोई ट्रैवल प्लान करता हूँ तो मैं <laughs> ये सोच कर करता हूँ कि that travel trip on on itself is financially not only supporting the expenses but also bit profitable.
hmm
Financially business mind से मैं कोई भी ऐसी ट्रिप नहीं करता जो कि एक लॉस में जाए। तो स्पॉन्सर्स के थ्रू और कोलैबोरेटिंग विद अदर ऑर्गेनाइजेशंस और hotels, I try to keep it in a positive sense.
hmm
ऐसा भी नहीं है कि ना सिर्फ ये है कि जो पैसे स्पेंड किए जा रहे हैं वो उसको रिकवर किया जा सके, बल्कि पॉजिटिव में रहे यहाँ पर।
क्रेजी.
हम्म, आप ये थोड़ा ब्रेक डाउन कर सकते हो, like can you give a case study कि मान लो आप कल स्पेन जा रहे हो तो आप कैसे अप्रोच करोगे उस ट्रिप को?
हम्म। तो मैं मैं पहले देखूंगा कि आ, कितने दिन के लिए जाना है, सात दिन के लिए जाना है। मैं लिस्बन गया था पोर्चुगल में, कौन से होटल में रहना है, होटल का प्राइस क्या होगा सात दिनों के लिए, फ्लाइट का प्राइस क्या होगा, वहाँ पर जो एक्टिविटीज़ करनी है उनका प्राइस क्या होगा।
हम्म।
उसके बाद टोटल सम निकाला उसका। फिर मैं ये देखूंगा कि कितने व्लॉग्स बनाए जा सकते हैं वहाँ पे, ऑन एवरेज एक व्लॉग से एडसेंस से कितने पैसे आते हैं जो कॉम्पनसेट कर सके, और फिर स्पॉन्सर्स से कितने आएंगे। और फिर मैं देखता हूँ कि can I, अगर वो मैच नहीं हो रहा है टारगेट, जो पैसा वहाँ पे स्पेंड किया जा रहा है और जो पैसा वहाँ से अर्न किया जा रहा है, तो मैं होटल्स को अप्रोच करूँगा कि maybe they can give a free hotel stay in exchange for their promotion, या फिर और कोई टूरिज्म का डिपार्टमेंट हो गया उसे अप्रोच करूँगा। तो इस तरह से हर ट्रिप को मैं अप्रोच करता हूँ।
हम्म। क्रेजी। और एंड द सेकंड क्वेश्चन कि आपकी, आपने जितने भी देशों को अब तक देखा है, जितने भी डेस्टिनेशंस को अब तक देखा है, उनमें से फेवरेट्स क्या है और वहाँ से सीखा क्या आपने?
हाँ, फेवरेट मैं कहूँगा मेरा आइसलैंड है, क्योंकि आइसलैंड एक ऐसी कंट्री है जो बहुत ही बहुत ज़्यादा यूनिक है। वहाँ पर जाकर ऐसा लगता है कि एक नए प्लेनेट पर आ गए हो, और मतलब जो आसपास की इन्वायरमेंट है वो इस तरह की है।
क्यों?
एक बीच है जो जिस पे ब्लैक सैंड है, कम्प्लीटली ब्लैक सैंड, और उस पे आइस के डायमंड्स की तरह रखे हुए हैं। एक डायमंड बीच है उसका नाम एक्चुअली। तो इमेजिन एक ब्लैक सैंड है और उस पे ग्लिटरिंग डायमंड्स इतने बड़े बड़े रखे हुए हैं जो कि आइस ब्लॉक्स हैं, वो ग्लेशियर्स टूट के आ रहे हैं और उस बीच पर इकट्ठे हो जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसी बहुत सी नेचर के एस्पेक्ट से देखें तो बहुत ऐसी यूनिक चीज़ें हैं जो आइसलैंड में देखने को मिलती हैं, जो कहीं और नहीं देखी मैंने।
हम्म। Got it. Uh, ठीक है, cool. Iceland is the pick. वहाँ से सीखा क्या आपने?
मैंने यही सीखा कि एक कंट्री को कैसे सस्टेनेबल रखा जा सकता है। वो पूरी कंट्री 99% ऑफ द एनर्जी डिमांड उस कंट्री की जियोथर्मल एनर्जी से मीट होती है।
ओ वाओ, जियोथर्मल एनर्जी के बारे में समझा दो थोड़ा।
जो जो नीचे ग्राउंड से हीट निकल रही है, जो कई हॉट स्प्रिंग्स होते हैं, देखा होगा, ये इंडिया में भी कई जगहों पर है, शायद मथुरा में एक है, जो जो लोग नहाते हैं उन स्प्रिंग्स में जाकर, तो उस हीट को अगर कैप्चर कर लिया जाए और उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करी जाए, उसे जियोथर्मल एनर्जी कहेंगे।
जियोथर्मल एनर्जी क्या होता हम्म।
तो Iceland, पूरा Iceland ही एक वोल्केनिक उस पर बेस्ड है, तो वहाँ नीचे से काफ़ी हीट आती है जिसको यूज़ किया जा सकता है।
Crazy, crazy, क्रेजी. ओके, संचित केसवानी मेरे टीम मेंबर है। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है।
हम्म।
मीम पेजेस के बारे में और मीम्स की दुनिया के बारे में, क्योंकि आप पर भी बहुत मीम्स बनते हैं, दोनों left wing, right wing, neutral meme pages भी होते हैं, and all three make memes using Dhruv Rathee's content.
हाँ।
तो मीम पेजेस को लेकर आपकी क्या राय है? मेरी राय ये है कि memes are the future of social media business and there will be many meme influencers, but आप क्या सोचते हो मीम्स के बारे में?
मीम एक is a form of comedy actually, मैं तो यही सोचता हूँ। हंसने के लिए अच्छा है, काफी अच्छा है।
<laughs> हाँ यार, मुझे मुझे डार्क मीम पेजेस बहुत अच्छे लगते हैं।
<laughs>
I think somewhere because मेरी मैनेजमेंट मुझसे हमेशा ये कहती है कि प्लीज़ ऑफेंसिव ट्वीट्स और ऑफेंसिव मीम्स शेयर मत कीजिए, रीट्वीट मत कीजिए, ऑफेंसिव चीज़ें बोलो, क्योंकि वो मेरा ब्रांड है।
अच्छा।
That's fine, I understand it.
हाँ हाँ हाँ
But secretly मुझे ये ऑफेंसिव मीम पेजेस बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि ह्यूमर बहुत ही ज़्यादा ऑफेंसिव होता है, बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव, और I like someone stretching their humour limits like that, even even if it's on me.
हाँ हाँ हाँ। India उसके लिए बिल्कुल ए, <laughs> बिल्कुल ही गलत कंट्री है ऐसी चीजों को शेयर करने के लिए, जहाँ पे अभी वो कौन सा कॉमेडियन अभी भी जेल में बैठा है एक ऐसे जोक के लिए जो उसने जोक मारा तक नहीं।
<laughs>
<laughs>
नाम भूल गया यार, बट हाँ, I I know what you mean, Munawar, हाँ, uh, इंदौर में ना वो सिचुएशन हुई।
मुन, Munawar. हाँ हाँ हाँ।
या I guess meme pages हमेशा अनोनिमस ही रहेंगे। आई थिंक एक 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 main main stream meme page है Ted the Stoner, but I I can't think of anyone else who's that mainstream.
हम्म एक्चुअली hmm hmm.
शायद R V C J, they became mainstream.
नहीं, कोई इतना मेन स्ट्रीम नहीं है वो भी।
नहीं,
हाँ, उस लेवल तक मतलब if they become mainstream they also the content extremity goes down also, कि उस लेवल का कंटेंट नहीं बनाते फिर वो जो लोगों को ऑफेंड करेगा।
ठीक है। हाँ, आपको लगता है कि ह्यूमर ज़्यादा डार्क होने वाला है in the years to come, because people are just gonna be like fed up कि नहीं अभी बस हो गया वनीला ह्यूमर, अभी चलो ऑफेंसिव ह्यूमर बनाते हैं।
बड़ा मुश्किल है बताना सोसाइटी कैसे रिएक्ट करेगी इससे।
<laughs>
अगर चांस दिया जाए तो डेफिनेटली हो जाएगा, लेकिन जो लोग हैं ना सोसाइटी में, जो पेरेंट्स हैं, आसपास के लोग हैं, वो ऐसा होने नहीं देंगे <laughs> मुझे लगता है।
Hmm. Well, I'll say a dark thing until that generation dies out. <laughs> Then we don't know.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry, mom and dad.
true.
Not my mom and dad, your mom and dad. <laughs> Uh, I mean, and, and my mom and dad. But <laughs> my mom and dad don't watch my content, man. <laughs> So, anyway.
नहीं।
नहीं इतना नहीं यार, लाइक दे दे वेरी कि तेरे को घर पे तो देखते ही हैं तो कंटेंट क्यों देखें।
हाँ, अच्छा।
My mom my mom doesn't like podcast, she watches the vlogs and she she shouts at me a lot for giving galis and all, but क्या करूँ?
हाँ हाँ।
She's like, dude, why do you behave like an idiot in your vlogs?
hmm.
And I'm just like, my team brings that out of me, man. Uh, सी देखो, मैं बिजनेस की लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है और मेरा ये लॉजिक है कि टीम के साथ खुल के रहना चाहिए। These are like my family members only, and I I like I like setting the tone, you know, कि क्योंकि अगर मान लो टीम के साथ मैं थोड़ा चाप कर रहा हूँ, वो थोड़ा सा चाप एडिट्स में भी दिख जाएगा, दे अंडरस्टैंड कि ठीक है, and they also love dark memes, तो you know that's what we bond over.
हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
जब मैं किसी का इंटरव्यू कर रहा हूँ, मैं हमेशा उनसे ये पूछता हूँ कि do you enjoy dark humour, tell me a dark joke, and I like seeing how deep they take it because that shows a certain level of bravery also.
hmm hmm. Exactly.
कि and and I I appreciate bravery.
What what they can they it also shows tolerance, I think, how how much you can tolerate.
हाँ, hundred percent, hundred percent.
Hmm.
And what I demand my teammates is toughness यार, कि you नो अंदर से ना I want that मजबूती।
Hmm.
Don't don't rely on me to pick you out of dark places.
Hmm.
Pick yourself up.
Hmm hmm.
I'll be there, but have a certain level of toughness. That's what I require if I'm building for the next 50 years.
hmm.
I'm not gonna be there to mollycoddle you.
सही बात है।
But uh, anyway, okay. Uh, few more questions, Mr. Dhruv, और उसके बाद एक सेक्शन करनी है आपके साथ, but few more questions ले लेते हैं.
हाँ।
Um, okay, next question is Mitesh Dag- Dagar की क्वेश्चन. नेटफ्लिक्स ने कभी आपको अप्रोच किया या ओटीटी प्लेटफॉर्म ने कभी अप्रोच किया कोई प्रोजेक्ट्स के लिए, और अगर हाँ तो कैसे प्रोजेक्ट्स?
वो डिकोड विद ध्रुव किया था ना नेटफ्लिक्स के साथ मैंने किया था।
हम्म।
उसी
नहीं, पर आई थिंक इनकी क्वेश्चन है मेन, लाइक एक नेटफ्लिक्स शो या कुछ आपको ऑफर किया गया है कभी, या main stream OTT show?
नहीं, ऑफर नहीं किया गया, लेकिन मैंने प्रपोज किया है, लेकिन अभी तक किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया <laughs> प्रपोजल को।
No no, it will happen.
But I think नहीं, it even if it does not happen it's not a big deal, because मैंने रियलाइज़ किया है कि ज़्यादा एज यूट्यूबर्स हम थोड़ा बॉलीवुड फिल्मों को और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, जबकि हमारा खुद का कंटेंट, खुद का प्लेटफॉर्म भी उतना ही इम्पोर्टेंट, पावरफुल है, एग्जैक्टली इम्पैक्टफुल है।
Okay bro, I think we just hmm powerful है। हम्म। और यहाँ फ्रीडम है। आई फील कि यूट्यूबर्स अपने फ्रीडम को वैल्यू नहीं करते। I mean, not not all YouTubers. I feel there are some who want to just stick with the YouTube game. I see you as that technical guruji.
exactly, एग्जैक्टली,
Uh, बहुत लोगों को एक्टिंग करनी है, वो भी ठीक है, that's their personal life goals, personal ambitions.
हाँ,
But आपका फ्रीडम फिर चला जाएगा। जो जिस तरह का फ्रीडम आप अप्लाई कर रहे हो अपनी लाइफ में अब, वो शायद नहीं रहेगा तब, क्योंकि there'll be things in other people's control. It'll be like playing a team sport versus playing an individual sport here, where you're in charge.
exactly. ऊपर से ऑडियंस भी डिफरेंट टाइप की है। जो नेटफ्लिक्स के सब्सक्राइबर्स हैं वो एक तरह का सबसेट है इंडियन पॉपुलेशन का, वो काफ़ी डिफरेंट सोच रखते हैं, काफ़ी चीज़ें अलग हैं।
Hmm. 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 Definitely. Okay. Uh, Muskan Gupta पूछती हैं, in your point of view, what solution can be adopted to empower women in our country to improve safety and possible solutions of most of the problems that women face? Do you see the coming future as a time where problems of women are solved either through technology or some other means? What is your solution, Dhruv?
I think it's a very big deep question. इसका सिंपल जवाब देना, it will be doing injustice to the question if I try to answer it in a few words. But as an example, अगर एक एग्जाम्पल देना हुआ मुझे कि वुमेन एम्पावरमेंट के लिए क्या किया जा सकता है, I think it would be to promote inter caste and inter religious marriages, क्योंकि अक्सर जो सेम कास्ट के अंदर सेम रिलीजन के अंदर की मैरिजेस होती हैं वो अपने सेम थिंकिंग को औरतों पर प्रमोट करते हैं, जो ऑलमोस्ट हर किसी रिलीजन में देखने को मिलता है कि जो कंजर्वेटिव लोग होते हैं वो चाहते हैं कि औरतें घर पर ही रहें, बाहर जाके काम ना करें।
Hmm.
लेकिन अगर ऐसी शादियां होंगी जो कल स्टेटस को के अगेंस्ट जाएंगी,
Hmm.
जो सोसाइटी में रूल्स हैं उसके अगेंस्ट जाएंगी, तो अपने आप ही वुमेन उससे इतना एम्पावर्ड फील करेंगी कि I think they will want to work, be independent, do something of their own.
Hmm. Okay. Uh, I, I feel कि it's also again content drives culture. तो अगर, uh, content निकल के आता है about women empowerment, um, you know, if we have tomorrow, if we have our version of like a female, uh, Shah Rukh Khan, you know, I and if that's ever possible, that will drive culture.
Same, of course, of course, definitely,
Uh,
definitely.
जो, जो matriarchal societies होते हैं वहाँ, like, like Bengali society to some extent is matriarchal, to some extent culturally it's matriarchal.
Hmm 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 hmm
Uh, North East is matriarchal, Kerala is matriarchal.
hmm
एक बार matriarchal शब्द का मतलब समझा दो आप हिंदी में। Matriarchal मतलब क्या?
मतलब जहां पर औरतों का एक if not more dominating at least equal role होता है आदमियों जितना, एक ऐसी सोसाइटी।
एंड, uh, ट्रेडिशनली इंडिया में हुआ करता था ऐसे। Like अगर आप एक्चुअली, uh, मिडीवल टाइम से पहले की बातें करें तो तब India was to a large degree matriarchal society.
हाँ। हम्म हम्म अच्छा।
Uh, that's why there is a concept of like if you look into deep Indian culture, uh, Mata is such a big figure, uh, in just the general culture.
hmm hmm True.
Um, I, I feel ki there's a lot to learn from matriarchal society, and even that society has its benefits. Uh, there are, there are advantages of being a woman.
Hmm hmm
You just have different strengths, more empathy, more emotional thinking, emotional led decision making.
hmm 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 Exactly, exactly. We we even saw this in the case of, you know, uh, COVID, for example, the countries which had women leaders, they handled the situation way better than actually ये जनरली हर जगह देखने को मिला है कि जिन कंट्रीज में प्राइम मिनिस्टर एक औरत है
Hmm.
उनका इन जनरल बेटर रिस्पॉन्स रहा है अलग अलग क्राइसिस में।
Hmm. You know, I'll tell you, मेरी एक ड्रीम है कि uh, मैं हाउस हस्बैंड बनकर रहूँ at some point. <laughs> I I like the idea. I like the idea of uh, having like a leader as a partner. But again, that's just a personal thing. I I feel कि um, on a personal level, I'm trying to do a lot for women in entrepreneurship, yaar.
हाँ।
Maybe because of my sister and my mom, who are both like independent women.
hmm hmm.
Uh, they've always told me, and even my cousins, same case.
hmm.
Uh, independent है, उनका करियर अच्छा जा रहा है.
hmm hmm. हम्म।
I want to create more versions of that. If I have a platform, ठीक है, I'm a guy.
hmm hmm.
I don't have a vagina, but I will promote women. I know that you don't have many rights as a guy to uh, talk on behalf of women, but ठीक है, this is my position in life.
hmm. Yeah, yeah, true.
So uh, let's let's see what happens in the future, yaar. Like jitna I can do on an independent level, I'll do for women, uh, and I've and I've seen this in my teams also.
Yeah, yeah. Hmm.
Her team एक फीमेल मेंबर के साथ बेनिफिट हो जाती है। I feel कि जो आप आपके फीमेल लीडर्स होते हैं आपके वर्कफोर्स में एक बहुत अलग अलग एनर्जी लाता है।
Definitely, हाँ एक अलग थिंकिंग अलग पर्सपेक्टिव होता है।
And it's again it's it's that's that's the best case for business. अगर आपके टीम में सिर्फ मेन हो, आपका एक थोड़ा यूनिडायमेंशनल पर्सपेक्टिव बन सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
It is a possibility. Okay, ये हमारी टीम से एक क्वेश्चन आई है। जूली के बारे में क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है and it's actually an interesting question.
hmm. Hmm.
Satyam Pandey पूछते कि अगर आप uh, किसी दूसरे देश के इंसान को डेट कर रहे हो, आपको उस देश के बारे में और ज़्यादा मालूम पड़ता है, उस कल्चर के बारे में और ज़्यादा मालूम पड़ता है, मतलब as compare to just surface level friendship.
डेफिनेटली हाँ हाँ ये तो होता है।
तो uh, जूली के कल्चर के बारे में आपने क्या सीखा है कि उस कल्चर के लोग या एटलीस्ट उस कल्चर के औरतें कैसे सोचती हैं?
छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बीच बीच में सामने आती हैं जब हम डेली लाइफ में होते हैं। मतलब एज एन एग्जांपल एक बताऊं तो यूली ने मेरे बारे में कहा कि मैं ना काफ़ी चीज़ों में बहुत स्लो हूँ, बहुत एक चिल्ड रिलैक्स्ड तरीके से लेता हूँ चीज़ों को, जबकि वो खुद जब भी कोई काम दिखता है तो जल्दी से जल्दी उसे करने की कोशिश करती है, एफिशिएंट रहने की कोशिश करती है। तो I think ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कल्चरल डिफरेंस है। और जब हमने बाद में देखा कोई और यूरोपियन इंडियन कपल को, तो उन्होंने भी सेम प्रॉब्लम्स के बारे में बात करी या सेम चीज़ों के बारे में बात करी कि ये हमने भी ऑब्जर्व किया है कि ऐसा ही होता है हमारी रिलेशनशिप में भी।
हम्म
तो छोटी छोटी चीज़ें आती हैं डेफिनेटली सामने बाहर कि क्या कल्चरल डिफरेंसेस हैं।
हम्म हम्म हम्म। इंडिया के वैसे पॉजिटिव कल्चरल ट्रेट्स क्या है? Because I am sure she is highlighted your positives as well.
I think the same thing can be positive और नेगेटिव इन डिफरेंट सिचुएशंस की काम और कंपोज रहना कुछ चीज़ों में ये अनोइंग लगता है कि जैसे मैं बर्तन धो रहा हूँ तो बहुत टाइम लगा रहा हूँ, मैं लॉन्ड्री निकाल के सुखाने लग रहा हूँ तो बहुत टाइम लगाने लग रहा हूँ, उस चीज़ में उस एस्पेक्ट से अनोइंग हो जाता है ये।
<laughs>
लेकिन अगर किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में काम रहना यूजफुल हो जाता है, पॉजिटिव बन जाता है।
Hmm.
और सेम विद अनदर एग्जाम्पल कि इंडियंस को रिलैक्स्ड और ऐसे देखा जाता है कि हम टाइम पे काफ़ी लेट आते हैं, टाइम को, टाइम की उतनी कदर नहीं करते, तो ये भी पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है अलग-अलग सिचुएशंस में।
Got it. Hmm. Hmm. Yeah, I feel कि उनके कल्चर से हम प्रोफेशनलिज्म और पंक्चुअलिटी मेनली ये दो चीज़ें डेफिनेटली सीख सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं।
एग्जैक्टली। पर ये भी एक प्रोफेशनलिज्म, पंक्चुअलिटी भी अच्छी चीज़ है, लेकिन ये भी एक्सट्रीम में चला गया तो उतनी अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि it makes you feel stressed and हर बारी काम काम पे ध्यान रहता है फिर।
I feel कि क्रेजी। ओके, ये लास्ट क्वेश्चन है कि अगर uh, ये ये संजित केसवानी की क्वेश्चन है, अगर आप यूट्यूबर नहीं होते तो आप क्या करते?
हाँ। हम्म। अ, मैं यूट्यूबर नहीं होता तो मैं कोशिश करता, जो मैं कौन सी 2009-10 के टाइम पे मैंने सोचा था, जो नेट जियो पे डिस्कवरी चैनल्स पे शोज आते हैं, वो मैन वर्सेस वाइल्ड से भी मैंने काफ़ी इंस्पिरेशन ली थी। मैं उस तरह का बनना चाहता हूँ, ये करना चाहता हूँ उस वक्त।
आउटडोर्समैन ना? I think it's called outdoorsman.
हाँ, outdoors में Travel करना या नेचर में शोज बनाना, या ये ट्रैवलिंग के चैनल्स होते थे, क्या होता था, T L N, T and L, travelling and living के चैनल्स होते थे, T L C, हाँ टी एल सी एग्जैक्टली।
T L C, T L C. <laughs>
तो उस टाइप के शोज में करता अगर नहीं होता तो।
Crazy. नहीं, मुझे भी नेचर का बहुत शौक है, एनिमल्स का बहुत शौक है मुझे। Are you interested in animals?
हाँ, Same same.
पता है एनिमल्स की दुनिया भी बहुत भयानक दुनिया होती है। मेरा एक फेवरेट Instagram पेज है, and you'll thank me for this for the rest of your life, at nature is metal.
हाँ।
और बहुत बहुत डरावनी एनिमल्स की फोटोज होती है कि एक लायन जा रहा है, उसके मुंह में एक बंदर का मुंह है।
हाँ। अच्छा।
And it it's it's just these very tripped out pictures. अगर ये विजुअल पॉडकास्ट है तो I will ask my team to put images. नहीं, एक्चुअली we can't, <laughs> ban हो जाएगा ये YouTube वीडियो। <laughs> बहुत बहुत वायलेंट इमेजेस होते हैं, बट मैं वो इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे पर्सपेक्टिव चाहिए कि हमारी दुनिया में ये सब चीज़ें भी हो रही है।
अच्छा। हाँ हाँ।
बट uh, ये है मेरा फेवरेट पेज, प्लीज़ उस पेज को देखो। I would even request the followers, अगर आप ये ऑडियो प्लेटफॉर्म्स पर सुन रहे हो तो go check out nature is metal.
हाँ। हाँ। But but if you are interested in animals, I would suggest कि ऑस्ट्रेलिया ज़रूर जाना।
<laughs> बहुत
वहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ देखने को मिलती है ना, नेक्स्ट लेवल है।
हाँ।
मतलब सड़कों पे चलते हुए कैंगरूज देखने को मिलते हैं, ईमूज, आती हैं। और you can also, there are sanctuaries where you can feed kangaroos and stuff.
हम्म। Oh wow.
बहुत यूनिक है।
नहीं क्रेजी यार। I am Africa एक ड्रीम डेस्टिनेशन है और ऑस्ट्रेलिया एक dream destination.
हाँ।
I feel very connected to African culture. जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ ना, मुझे अफ्रीकन लोग मिले और उनका कल्चर इंडिया के कल्चर से एक पैरेलल कल्चर है, बहुत बहुत मतलब अलग भी है।
हाँ,
And you can't say
कई मायनों में similar है। हाँ, the food is also very similar I think.
at least East East Africa, East East Africa, West there are some similarities. Like मैं नाइजीरियन से मिला हूँ, आइवरी कोस्ट के लोगों से मिला हूँ, वो वेस्ट अफ्रीका हो गया जो लोग मानते हैं कि दुनिया का एक बहुत डेंजरस स्पॉट है।
हम्म। हाँ
I don't know, I mean Nigeria yes I know, I heard a lot.
हाँ हाँ हाँ
East African culture India से बहुत ज़्यादा सिमिलर है and that's a place I want to explore.
हाँ। अच्छा।
Plus अगर आपका हिस्ट्री का शौक है तो एक स्टोरी है Ark of the Covenant.
हम्म
I think Jewish culture में आर्क ऑफ द कॉवेनेंट का बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंस है और लोग कहते हैं कि अभी भी वो आर्क ऑफ द कॉवेनेंट किसी को पता नहीं, इतिहास में किसी ने लिखा नहीं है कि आर्क ऑफ द कॉवेनेंट इवेंचुअली यहाँ गया, किसी को पता नहीं कि अब वो कहाँ है।
hmm हम्म हम्म हम्म
uh, वो एक डिवाइस है जिसमें बहुत ज़्यादा अपेरेंटली बहुत ज़्यादा पावर है। इंडियाना जोन्स फिल्म्स की मेन थीम है वो। तो वो कहते हैं कि वो इथियोपिया में है और ऐसे ही बहुत सारे ट्रेजर्स इथियोपिया में है।
हम्म हम्म। अच्छा।
uh, तो Ethiopia is a place I really want to travel to. But Dhruv Rathee ji, आप बिलोंग करते हो इंडिया से।
hmm hmm. इंटरेस्टिंग।
We'll talk about travel on another podcast. I feel कि we can keep talking about travel and definitely we should do one episode about travel.
definitely.
I I that's actually a two hour episode by itself. वो वो भी करेंगे, बट पहले
डेफिनेटली इतनी चीजें बात करने को उसमें।
आई फील कि हम दोनों बहुत सारी चीज़ें एक्सचेंज भी कर सकते हैं, क्योंकि specially when it comes to travel we look for similar things.
exactly. Exactly.
नहीं, वी विल वो पॉडकास्ट भी बनाएंगे, पर अब ओके, क्योंकि ये आपका इंट्रोडक्शन है TRS हिंदी पर, ये फाइनल सेक्शन है जो मैं बहुत सारे इंडियन इन्फ्लुएंसर्स के साथ बातचीत करता हूँ इस चीज़ के बारे में, और वो है कि क्या आपको ये लगता है 20 सालों में, 30 सालों में ये इन्फ्लुएंसर करियर के फ़ायदे उठाकर जब हम फाइनेंशियली स्ट्रांग बन जाएंगे, हमारा फेम वहाँ तक बढ़ जाएगा, हमारा इन्फ्लुएंस वहाँ तक बढ़ जाएगा, अगर 10 या 20 इन्फ्लुएंसर ने साथ में मिलकर egoless, statusless, hierarchy less political party start करी, do you think that's a possibility for the future that the influencers take it in their own hands?
हम्म हम्म। I I tell you realistic realistically क्या होगा। मैंने आम आदमी पार्टी को बहुत ऑब्जर्व किया है, वो एक स्टार्टअप की तरह था पॉलिटिक्स में। What it started out as a platform जो आइडियलिज्म में बिलीव करता है कि हम करप्शन के अगेंस्ट हैं, हम अच्छी चीज़ों में फोकस करेंगे, लेकिन इवेंचुअली पार्टी में एक स्प्लिट हो गया between the people who are idealist and between the people who are more realistic and practical. जो रियलिस्टिक लोग थे उन्होंने देखा कि ठीक है, हम ये चीज़ करना चाहते हैं आइडियली, लेकिन एक्चुअली में अगर हम वो करेंगे तो क्या लोग हमें वोट देंगे? नहीं देंगे लोग हमें वोट। लोग, लोगों को इन इन चीज़ों देख, लोग ये ये चीज़ें देखकर वोट देते हैं।
तो हमें उन्हें अपीज करना पड़ेगा उस एस्पेक्ट में, और जब अपीज कर लिया उसके बाद हम अपनी अच्छी चीज़ें कर सकते हैं।
हम्म।
तो this, this dilemma, if such a thing happens जो आप कह रहे हो, ये डिलेमा हम भी फेस करेंगे फिर कि should we remain idealistic और should we become practical and start appeasing people, of listen to people what they want, and then we, uh, work on other policies.
hmm. but ये timing, But I feel कि शायद वो एक टाइमिंग इशू हो सकता था आम आदमी पार्टी के लिए कि I think that was what late two thousands, uh, इसकी शुरुआत कब हुई थी?
Uh, हाँ, 2012, 13, 14.
ओके, अर्ली, अर्ली टू थाउजेंड टेन्स, और ये हम बात कर रहे हैं टू थाउजेंड फोर्टीज़ की, टू थाउजेंड, चलो एटलीस्ट लेट टू थाउजेंड थर्टीज़ की।
हाँ, हाँ।
It's there is some time for that. अगर हम यही जॉब करते रहे, पॉडकास्ट, मैंने अगर दो हज़ार पॉडकास्ट बनाए, तीन हज़ार पॉडकास्ट बनाए, आपने hundred million subscribers at least accumulate किया, and I know you will because that's just the, the size of a country.
हम्म, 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 hmm, हम्म, हम्म,
हम तब तक करते रहे, मान लो इवन अभी एंड न्यू, उन्होंने तब तक किया, उनके भी हंड्रेड मिलियन है, भुवन उनके भी हंड्रेड मिलियन है, प्राजक्ता के भी हंड्रेड मिलियन है, और सभी का एक कॉमन गोल है कि इंडिया को चेंज करना है।
हम्म, हम्म, हाँ,
हमने बेसिकली मान लो तब तक अगर टू बिलियन लोग भी है इंडिया में या तीन बिलियन लोग भी है इंडिया में, अगर हमने वन बिलियन लोगों को कैप्चर किया और हम उनके थॉट्स इन्फ्लुएंस कर रहे हैं for the positives of the country, you think that's a possibility?
हम्म, हम्म, hmm. Of course, it's a possibility. I think it can have a very, very big impact. Yes.
Hmm, but, uh, okay, और अगर मान लो we get voted in, मान लो, uh, we actually form the government, how would you like to change things collaboratively?
Hmm.
Because Dhruv Rathee is not gonna do it alone, beerbiceps is not gonna do it alone, Abhi and you aren't gonna do it alone.
Hmm. Hmm.
Together, what would you like to do to change India?
So there, जब, जब पॉलिटिशियन बनते हो आप, एक, एक एस्पेक्ट है उसका पॉलिटिशियन बने रहना और इलेक्शन जीतना। ये अपने आप में ही एक बहुत ही ड्रेनिंग और स्ट्रेसफुल चीज़ है कि एक पॉलिटिशियन बनो, इलेक्शन जीत जाओ, और इलेक्शन जीतने के बाद एक नई स्किल की ज़रूरत होती है, वो है गवर्नेंस। वो कंप्लीटली डिफरेंट है पॉलिटिशियंस के पॉलिटिक्स से अगर आप कंपेयर करोगे तो।
Hmm.
हमारे देश में जितने ज़्यादातर जो पॉलिटिशियंस हैं वो या तो गवर्नेंस में अच्छे हैं या पॉलिटिक्स करने में अच्छे हैं, या तो इलेक्शन जीतने में अच्छे हैं या इलेक्शन जीत के, जीतने के बाद काम करने में अच्छे हैं। ऐसे बहुत रेयर लोग हैं जो दोनों चीज़ों में अच्छे मिलेंगे। तो आई थिंक अगर हम इसमें सक्सीड हो जाते हैं इलेक्शन जीतने में, तो what I will do is governance का काम उन लोगों को संभालने दो जो एक्चुअली में इसमें एक्सपर्ट्स हैं।
Hmm.
फाइनेंस के एक्सपर्ट्स के लिए बिजनेसमैन को बुलाओ, उनके लोगों से बात करो। यहाँ पे स्पोर्ट्स के मिनिस्टर को बनाना है तो स्पोर्ट्समैन को बुलाओ, कोलैबोरेशन करके उनसे पूछो कि आप क्या चाहते हो चेंजेस आने चाहिए स्पोर्ट्स की फील्ड में, क्योंकि और जो भी रेलेवेंट एक्सपर्ट्स हैं अलग अलग फील्ड में उन्हें बुलाकर ही यहाँ पे कंसेंसस बनाकर एक डिसीजन लिया जाए। I think that's the way forward.
I also feel like I completely agree with you जो आप कह रहे हो ना कि इलेक्शंस और इलेक्टेड होने के लिए एक स्किल सेट चाहिए रहता है और गवर्नेंस के लिए दूसरा स्किल सेट चाहिए रहता है।
हाँ।
तो आई फील कि आज generation is honestly that first generation that has multiple skill sets, plus influencer का जॉब बहुत अलग जॉब रहता है। एक तो आपको पब्लिक के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है और दूसरी चीज़ आपके बिजनेस स्किल्स डेवलप होते हैं, तीसरी चीज़ आपके पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स डेवलप होते हैं।
हम्म। सही बात है वो तो, हाँ।
आई फील कि all influencers eventually can develop into very high quality politicians who will run the country well, but that's just my theory brother.
True. No, I think it's it's true, it's very likely.
आप पॉजिटिव हो इस चीज़ को लेकर कि पार्टी बन सकती है, यूट्यूबर्स यूनाइटेड पार्टी?
Definite <laughs> definitely बन सकती है।
ठीक है ध्रुव राठी भाई, I think we'll end this podcast, this episode of TRS. ये शायद मेरा लाइफ का सबसे लम, लंबा टीआरएस एपिसोड है फॉर श्योर। uh, मुझे पता भी नहीं अगर मैं इसके दो पार्ट्स करूँगा, but I just want to say thank you brother, आपने एक बहुत ही कैंडिड PODCAST डिलीवर किया मेरे साथ।
हाँ, थैंक यू।
I really appreciate it. आपके साथ और बहुत सारे PODCAST करेंगे over the years, I am sure, next one being about travel. God bless you brother. Before you leave मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपके कोई एक एक लास्ट मैसेज है दुनिया के लिए, what would Dhruv Rathee want the world to know?
ठीक है। ये वाला सवाल बहुत ही मुश्किल लगता है मुझे, जनरलाइज्ड वाले ना। आई थिंग इज कि मेरा जो काम है, मेरा काम है कि चीज़ों को समराइज करना, कंसाइज तरीके में रखना और सिंपल तरीके से चीज़ों को जवाब देना। <laughs> एवरी टाइम एक ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलता है जो ओपन एंडेड होता है, मेरा दिमाग ब्लैंक चले जाता है। <laughs>
<laughs> ठीक है, fine, fair enough bro.
Hmm.
I will end the podcast. Obviously आपके हैंडल्स लिंक कर दूंगा नीचे, and just thank you from the bottom of my heart, appreciated brother.
Thank you, thanks a lot.